नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। देखिए स्टडी फॉर civil services के छात्र हैं तो ये वाला टेलीग्राम जरूर ज्वाइन करके रखिए। यूट्यूब चैनल में हमारे साथ है तो भी ये वाला टेलीग्राम ज्वाइन करना बहुत ज्यादा जरूरी है। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट, सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक्स, सारा रिवीजन सब कुछ यहाँ पे बताया जाता है। देखिए ये हमारा S S daily quiz channel है, इसमें डेली क्विज होती है बिल्कुल फ्री में, इसको जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। ये हमारा इंस्टाग्राम का पेज है, इसको जरूर फॉलो कर लीजिएगा। Study for civil dot services करके अगर आप इंस्टाग्राम में सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दी हुई है। इसमें आप स्टोरी सेक्शन जरूर देखते रहा करिए, प्लस इसमें हाईलाइट्स आते रहते हैं और प्लस पोस्ट आती रहती है, इनको जरूर फॉलो करते रहिए।
साल की शुरुआत से लेकर अब तक सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में करंट अफेयर के आपके लगभग सारे सवाल सही करवाने के बाद अगस्त मंथ का वीडियो लेकर के हम आ गए हैं। Study for civil service channel पर जो वीडियो अपलोड होता है मंथली करंट अफेयर का, इन सभी एग्जाम्स के लिए यूजफुल हो सकता है, यूजफुल हुआ है और जिन लोगों ने इसका फायदा लिया है वो यहाँ पर आप कमेंट जरूर किया करें। आपको ये भी बता दीजिए पूरा वीडियो एडवर्टीजमेंट फ्री रहता है, एक भी बार आपको एडवर्टीजमेंट इसमें देखने को नहीं मिलेगा। हमारी तरफ से वीडियो में साइड बाय साइड अगर कहीं पर आ जाए तो यूट्यूब की मिस्टेक होती है वो। अगर आपको पेड रूप में एडमिशन लेना है तो ये दो गिवन नंबर है हमारे, इन पर क्वेरी की जा सकती है। बाकी आप फ्री वाला हमारा टेलीग्राम ग्रुप जरूर ज्वाइन करके रखिएगा। आते हैं करंट अफेयर पर। सेक्शनल करंट अफेयर में हमारा पहला टॉपिक एग्रीमेंट्स होता है। अगस्त के एग्रीमेंट में पहला बांध सुरक्षा कार्यक्रम के बारे में है। वर्ल्ड बैंक के साथ यहाँ पर डैम सेफ्टी प्रोजेक्ट के लिए समझौता। अब इसमें देखिए काम का हमारे लिए क्या क्या है, इसमें अमाउंट नहीं ध्यान रखना है, लोग अमाउंट बताएंगे ये सब। आपके लिए काम का क्या क्या है कि जो दस स्टेट्स हैं वो कौन कौन से हैं, क्योंकि इसमें ये आ सकता है कि बांध सुरक्षा प्रोजेक्ट में कौन सा देश नहीं शामिल है, या फिर वन टू थ्री फोर करके स्टेट्स के नाम दे सकते हैं और फिर पूछेंगे कि इसमें कौन कौन से शामिल हैं। ठीक, तो इसमें कौन कौन से राज्य शामिल हैं एक बार देखिएगा। कौन से कीवर्ड हैं, बांध सुरक्षा कार्यक्रम, विश्व बैंक का प्रोजेक्ट है, भारत के कितने राज्य हैं दस, और कौन कौन से हैं छत्तीसगढ़, गुजरात, केरल, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, मणिपुर, मेघालय, ओडिशा, राजस्थान, तमिलनाडु। उत्तर प्रदेश इसका हिस्सा नहीं है। अभी वैश्विक वैज्ञानिक साझेदारी हुई है, ये जो है किसके लिए हुई है, जीवन में सुगमता लाने के लिए। वैश्विक वैज्ञानिक साझेदारी का आह्वान किया गया है ईज ऑफ लिविंग के लिए। ठीक, और उसके बाद नीति आयोग से जुड़ा हुआ कोई भी करंट अफेयर बहुत ज़रूरी है किसी भी स्टेट pcs के लिए। नीति आयोग की गतिविधियों पर विशेष नज़र होती है, ना सिर्फ स्टैटिक फैक्ट आपको पता होना चाहिए, करंट फैक्ट भी नीति आयोग के संबंध में पूछे जा रहे हैं। नीति आयोग और सिस्को के बीच साझेदारी हुई है किसके लिए, महिला उद्यमिता मंच के लिए। महिला उद्यमिता मंच क्या है, ये है आपका विमेन एंटरप्रेन्योरशिप प्लेटफॉर्म। इसका जो नया ये कार्यक्रम चलेगा डब्ल्यू ई पी नेक्स्ट करके चलेगा सिस्को के साथ मिलकर के नीति आयोग के सहयोग से। और नीति आयोग मतलब ये, ये कब आया था ये वुमेन एंटरप्रेन्योरशिप प्लेटफॉर्म, अगर ये पूछ ले तो दो हज़ार सत्रह में आया था। जिन लोगों ने पॉलिटी ध्यान से पढ़ी है वो हमको ये कमेंट करके बताएंगे कि नीति आयोग, नीति आयोग इनमें से किस अप्रोच को फॉलो करता है, आधार से शीर्ष या फिर शीर्ष से आधार वाली। ठीक है, कौन सी अप्रोच को फॉलो करता है बताइए आप कमेंट करके। ब्रिक्स देशों के बीच remote sensing satellite data sharing पर समझौता हुआ है। सिंपल आपको याद रखना है, ब्रिक्स देश कौन कौन से हैं याद होना चाहिए आपको। ठीक है, और रिमोट सेंसिंग के लिए भारत की तरफ से कौन मतलब शामिल हो रहा है? इसरो ऑब्वियसली। उसके बाद यूनिसेफ इंडिया और फेसबुक के बीच साझेदारी हुई है। ये कई बार कुछ ना कुछ इनिशिएटिव लेकर के आते रहते हैं, कभी-कभी एग्जाम में इनिशिएटिव का नाम पूछ लेते हैं या फिर पूछ लेते हैं कि यूनेस्को ने किसके साथ किया है। यूनेस्को फेसबुक ने किया है कि, किस लिए सहयोग किया है? यहाँ पर ऑनलाइन सुरक्षा पर ध्यान केंद्रित करने के लिए, सिर्फ ध्यान ही केंद्रित करता रहता है फेसबुक, मामले बढ़ते जा रहे हैं। खैर, बच्चों के खिलाफ हिंसा को समाप्त करने के लिए यूनिसेफ और फेसबुक यहाँ पर साथ आए हैं, ठीक। ऐसी कोई ज़मीनी पहल तो नहीं देखने को मिलती है, लेकिन ये सब एग्जाम में आता है तो आपको याद करना पड़ेगा। डिजास्टर मैनेजमेंट बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, मेंस के अलावा प्री में भी इससे संबंधित फैक्ट पूछे जाते हैं। करंट में है कि भारत और बांग्लादेश ने आपदा प्रबंधन पर समझौता किया है, तो ये आपको याद रखना है सिंपल। उसके बाद माई गॉव और यूएन वीमेन के बीच समझौता हुआ है। माई गॉव और यूएन वीमेन ने यहाँ पर समझौता किया है अमृत महोत्सव जो हम लोग मना रहे हैं उसमें श्री शक्ति इनोवेशन चैलेंज के लिए। तो श्री शक्ति इनोवेशन चैलेंज जो है किसका किसका है? माई गॉव और संयुक्त राष्ट्र महिला संगठन, जिसको यूएन वीमेन बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद अपॉइंटमेंट्स पर आ जाते हैं। इस, इस बार बहुत सारे अपॉइंटमेंट हुए हैं, हालांकि याद कम करना पड़ेगा आपको क्योंकि जो लोग पहले से थे पद पर उन्हीं का कार्यकाल बढ़ाया गया है, नई नियुक्तियां नहीं हुई हैं। जैसे कैबिनेट सेक्रेटरी हैं राजीव गौबा, इनका कार्यकाल अब बढ़ा दिया गया है, ठीक है, एक साल के लिए और बढ़ा दिया है। पिछले साल भी मतलब एक साल बढ़ा दिया गया था, तो मतलब राजीव गौबा ही आपके कैबिनेट सेक्रेटरी बने हुए हैं लगभग दो साल से, और आगे भी अगले साल रहेंगे, इनका नाम याद रखिएगा। उसके बाद धृति बनर्जी, धृति बनर्जी जो है ये भारतीय प्राणी सर्वेक्षण यानी कि जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के पूरे इतिहास में 121 सालों के इतिहास में पहली विमेन डायरेक्टर बनी है। जब कभी फर्स्ट विमेन होता है, फर्स्ट इंडिया फर्स्ट होता है, तो सब पूछा जाता है, तो इसको याद रखिएगा। उसके बाद नीरज चोपड़ा ने स्वर्ण पदक जीता, तो उसके लिए कई सारे लोगों ने एंडोर्स किया है, और, और आरबीआई ने भी उनको अपनी बैंकिंग धोखाधड़ी जागरूकता अभियान के लिए ब्रांड एम्बेसडर के तौर पर नियुक्त किया है उनको, ठीक है। नीरज चोपड़ा संबंधित सभी फैक्ट उनके खेल से रिलेटेड, उनको जो फेलिसिटेट किया गया उससे रिलेटेड अभी आगे सब बताया जाएगा, ठीक। और आपसे रिक्वेस्ट है, टोक्यो ओलंपिक 2021 2020 वाला जो 2021 में हुआ था उसका वीडियो एक बनाया गया है study for civil service channel पर, उसको जरूर देखिएगा इस वीडियो के साथ में, क्योंकि इस वीडियो में सारे ओलंपिक के फैक्ट कवर करना संभव नहीं है। ओलंपिक में हिस्ट्री से लेकर हिस्टोरिकल बैकग्राउंड से लेकर पुराने फैक्ट को लेकर नए फैक्ट को जोड़कर पूरा एक वीडियो बनाया गया है सोलह सत्रह मिनट का, उसको देखिएगा। पेड ग्रुप मेंबर्स से जो लोग हैं वो वीडियो मत देखिएगा, आप pdf जरूर पढ़िएगा इस वाले मंथ के करंट अफेयर के साथ, क्योंकि इसमें मैं सारे फैक्ट नहीं इंक्लूड कर रहा हूँ ओलंपिक के, वो आप अलग से देख लीजिएगा। इसमें जो बेसिक मोटे मोटे फैक्ट हैं वो इंक्लूड जरूर करेंगे हम इसमें, मेडल टैली वगैरह, भारत के पदक वगैरह सब कुछ। न्यायमूर्ति वी एम कानाडे ये बन गए हैं महाराष्ट्र के नए लोकायुक्त, ठीक। दीपक दास ये बन गए हैं controller general of account C G A बने हैं, ठीक, दीपक दास। उसके बाद हिमांशु कपानिया ये वोडाफोन आइडिया बोर्ड के गैर कार्यकारी अध्यक्ष, ये सब वैसे आता नहीं है, ठीक है, आप इसको स्किप कर सकते हैं। साइखोम मीराबाई चानू सिल्वर जीता था इन्होंने, तो काफ़ी ब्रांड्स इनको मिले हैं। एमवे और न्यूट्रीलाइट रेंज जो होती है उनकी ब्रांड एम्बेसडर बनी है। रेखा शर्मा ये नेशनल कमीशन ऑफ वुमेन में चेयरपर्सन बनी हुई थी, अब इनके कार्यकाल को अगले टर्म के लिए बढ़ा दिया है। जब तक 65 वर्ष की ये नहीं हो जाती हैं या फिर जब तक तीन साल इनके अगले कार्यकाल के नहीं पूरे हो जाते हैं तब तक ये बनी रहेंगी आपकी chairperson national commission of women की, आपको नया नाम याद नहीं रखना पड़ेगा, ठीक। उसके बाद एरियल हेनरी ये हैती के नए प्राइम मिनिस्टर बने हैं हाल में।
जनरल मिन ओंग हलिंग, ये जो है म्यांमार में इन्होंने अपने आप को प्रधानमंत्री घोषित कर दिया है। तख्ता पलट के बाद जो है ये इन्हीं का रूल चल रहा था ऑफिशियली, अब ये प्राइम मिनिस्टर बन गए हैं म्यांमार के और उन्होंने कहा कि दो साल में चुनाव करा के देखेंगे, फिर से देखते हैं कराते कि नहीं। तो इसमें एमपीपीसीएस ने एक क्वेश्चन पूछा था, कोवर्टेड फॉर्म में क्वेश्चन आता है, उसमें पूछा था कि भारत के किस पड़ोसी देश में तख्ता पलट हुआ है, तो म्यांमार में हुआ है, ठीक है। हमें लेटेस्ट तख्ता पलट सभी को पता है अफगानिस्तान वाला, इससे संबंधित भी जो बहुत जरूरी फैक्ट है वो भी कवर करेंगे एमसीक्यू वाले सेक्शन में। तो म्यांमार के जो सेनाध्यक्ष थे जिन्होंने तख्ता पलट किया था और खुद को शासक घोषित कर दिया था, अब उन्होंने खुद को officially prime minister of Myanmar घोषित किया है। मुहिउद्दीन यासीन ये मलेशिया के नए प्रधानमंत्री बने हाल में। उसके बाद गोलकीपर और भारतीय राष्ट्रीय हॉकी टीम के पूर्व कप्तान पी आर श्रीजेश, केरला में इन्हें एडवेंचर टूरिज्म का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। चूँकि आपको पता है ब्रॉन्ज मेडल जीता था मेंस हॉकी टीम ने, काफ़ी इंपॉर्टेंट योगदान रहा था श्रीजेश का, तो इन्हें भी यहाँ पर ब्रांड मिला है। तो केरल के एडवेंचर पर्यटन के ब्रांड एम्बेसडर बने हैं पी आर श्रीजेश। एफर्ट करते समय आप हमेशा अकेले होंगे और ये बात आपको स्वीकार करनी पड़ेगी और इसमें बुरा मानने वाली भी कोई बात नहीं है। जब तक आपका एफर्ट वाला फेस रहेगा आपको अपने आसपास लोग ढूंढने पड़ेंगे, और जब सक्सेस वाला पीरियड रहेगा शायद आपको लगेगा कि लोग इधर उधर हो क्यों नहीं रहे हैं, मेरे पीछे पीछे ही क्यों घूम रहे हैं, ठीक। तो दोनों रियलिटी को वैसे ही एक्सेप्ट करना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आ जाते हैं अवार्ड्स ऑनर्स पर। तो लोकमान्य तिलक राष्ट्रीय पुरस्कार ये साइरस पूनावाला को मिलेगा, लोकमान, लोकमान्य तिलक ट्रस्ट के द्वारा ये दिया जाता है, बस इतना याद रखना है आपको। ये मिस इंडिया यूएसए 2021 का कॉम्पिटिशन हुआ था, तो इसमें वैदेही डोंगरे जो है मिशिगन से, इन्हें जो है मिस इंडिया यूएसए का खिताब मिला है। ये फर्स्ट रनर अप रही थी आदर्शी लालानी और मीरा कसारी ये रही थी second runner up. First second runner up का उतना महत्वपूर्ण नाम नहीं है जितना वैदेही डोंगरे का, ठीक। आपसे पूछेंगे मिस इंडिया यूएसए 2021 कौन बनी है, तो ये है वैदेही डोंगरे। उसके बाद महाराष्ट्र भूषण पुरस्कार 2021 वाला ये आशा भोसले को मिला है, ठीक है। ये हम पहले भी आपको बता चुके हैं, लेकिन अवार्ड सेरेमनी अभी हुई है कोविड के बाद, तो एक बार फिर से हमने दोहरा लिया इसको। डिजिटल बैंकिंग में नवाचार के लिए वैश्विक जो विनर चुना गया है डीबीएस बैंक को, ये आ, मतलब द बैंकर करके मैगजीन इनके अवार्ड्स में आता है। तो innovation in digital banking awards की कैटेगरी में डीबीएस बैंक को most innovative in digital banking in the world bank के रूप में यहाँ पर चुना गया है डीबीएस बैंक को। उसके बाद ब्रुनेल मेडल, ब्रुनेल मेडल जो है ये दिया जाता है लंदन में जो सिविल इंजीनियर संस्थान है इसके द्वारा, और भूटान की भारत सहायता प्राप्त जो मांगदेछू जल विद्युत परियोजना है जिसके बारे में पूछा भी जा चुका है कई बार एग्जाम्स में, ठीक है। ये आया था यूपीपीसीएस 2019 के प्रीलिम्स में अगर आपको याद हो तो, कि मांगदेछू परियोजना जो है भारत की किस देश के साथ है, तो ये भूटान के साथ है। तो मांगदेछू में यहाँ पर ये प्रोजेक्ट पूरा हो चुका है, तो इसको लंदन स्थित सिविल इंजीनियर्स संस्थान द्वारा यह पुरस्कार दिया गया इस प्रोजेक्ट को। तो ये इंजीनियरिंग के क्षेत्र में, बेसिकली सिविल इंजीनियरिंग के क्षेत्र में उत्कृष्टता के रूप में, मतलब उत्कृष्टता के लिए दिया जाता है ये, ठीक है। तो इंडियन इन्वॉय जो है भारत के राजदूत भूटान, भूटान के लिए वो है रुचिरा कंबोज, उन्होंने ये पुरस्कार जो है, जो प्रोजेक्ट जिन्होंने संचालित किया, जो चेयरपर्सन है मांगदेछू हाइड्रोइलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट के लियोंगपो लोकनाथ शर्मा, उन्हें ये हैंड ओवर कर दिया अवार्ड सिंपली। आपको कुल मिलाकर क्या याद रखना है कि ब्रुनेल मेडल किसे मिला है, मांगदेछू प्रोजेक्ट को, जो कि भारत से सहायता प्राप्त प्रोजेक्ट था और भूटान में स्थित है।
श्री बासवा अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार, ये भालकी हीरामठ के वरिष्ठ दृष्टा श्री बासव बासवलिगा पट्टा देवरू को मिला है। बासवा अंतर्राष्ट्रीय पुरस्कार बासवलिगा पट्टा देवरू को कर्नाटक सरकार के द्वारा दिया जाता है, सिंपल है। उसके बाद will आइनर कॉमिक इंडस्ट्री पुरस्कार ग्राफिक जो आर्टिस्ट हैं आनंद राधाकृष्णन, उन्हें मिला है। और जॉन पियर्सन के साथ इन्होंने अवार्ड ही शेयर किया है, मतलब दो लोगों को संयुक्त रूप से मिला है, ठीक। उसके बाद ये अवार्ड काफ़ी महत्वपूर्ण है, प्रोफेसर सी आर राव शताब्दी स्वर्ण पुरस्कार, आ, मतलब ये professor C R Rao centenary gold medal award ये मिला है जगदीश भगवती और सी रंगराजन को। इनके नाम आपने सुने हुए हैं, रंगराजन कमेटी हम लोग पढ़ते हैं। The Indian Econometric Society Trust के द्वारा दिया जाता है, जिसको शॉर्ट फॉर्म में टाइज बोलते हैं। तो ये पुरस्कार मिला है सिंह सी रंगराजन को और जगदीश भगवती को, ठीक है। सी रंगराजन के बारे में दिया हुआ है कि ये प्रधानमंत्री की आर्थिक सलाहकार परिषद के पूर्व अध्यक्ष रह चुके हैं और आरबीआई के पूर्व गवर्नर भी रह चुके हैं। वनधन पुरस्कार नागालैंड को काफ़ी सारे मिले हैं, ठीक है। ट्राइफेड के स्थापना दिवस के अवसर पर सात राष्ट्रीय पुरस्कार नागालैंड को मिले हैं, इतना याद रखना काफ़ी है। और नागालैंड स्पेसिफिक जो लोग पढ़ रहे हैं वो इनमें देख लीजिएगा किस किस चीज़ के लिए मिला है। सर्व सर्वश्रेष्ठ सर्वेक्षण कराने वाले राज्य की कैटेगरी में नागालैंड को मिला है, सर्वश्रेष्ठ सर्वश्रेष्ठ प्रशिक्षण प्रदान करने वाले राज्य की कैटेगरी में मिला है इनको, सर्वश्रेष्ठ बिक्री उत्पन्न करने के मामले में मिला है, सर्वश्रेष्ठ नवाचार और रचनात्मकता के लिए मिला है, ठीक है। तो आपको टोटल याद रखना है कि पहले वनधन वार्षिक पुरस्कार में सर्वाधिक पुरस्कार किसे मिले, नागालैंड को। यूएस इनोवेशन अवार्ड करके एक अवार्ड है, सॉफ्ट वर्थी नामक एक स्टार्टअप है जो है तो संयुक्त राज्य अमेरिका में, लेकिन वहाँ पर काफ़ी सारे भारतीय काम करते हैं। तो ये जो है National Science Foundation Innovation Corps Teams Award से इन्हें सम्मानित किया गया है। तो एग्जाम में सिंपली यही पूछेंगे यूएस इनोवेशन अवार्ड से किस स्टार्टअप को सम्मानित किया गया है, तो सॉफ्ट वर्दी है वो, ठीक। स्काईट्रैक्स वर्ल्ड एयरपोर्ट अवार्ड्स आ गए हैं, इसमें सर्वश्रेष्ठ हवाई अड्डों की सूची बनाई जाती है, ठीक है। तो टॉप 50 में पिछले साल अगर आपको याद हो इंदिरा गांधी एयरपोर्ट शामिल किया गया था टॉप 50 में, हमने बताया था आपको, ठीक। तो अभी क्या है, ये पैंतालीसवें स्थान पर आ गया है। तो इस साल भी और पिछले साल भी शीर्ष 50 में जगह बनाने वाला पहला भारतीय हवाई अड्डा बना था, कौन सा, इंदिरा गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, ठीक। तो इसमें और कौन कौन से एयरपोर्ट शामिल है भारत की तरफ से, हैदराबाद है यहाँ पर चौंसठवें स्थान पर, मुंबई है पैंसठवें पर, बेंगलुरु एयरपोर्ट या फिर केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट है ये आपका इकहत्तरवें पर। शीर्ष पर कौन है पूरी विश्व में, तो शीर्ष पर है स्काईट्रैक्स की सूची में दोहा कतर में हम्माद अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, यानी कि दुनिया का शीर्ष हवाई अड्डा स्काईट्रैक्स एयरपोर्ट्स अवार्ड्स में, ठीक, दोहा कतर में Hamad international airport. English medium वालों के लिए यहाँ पर शो कर दिया जा रहा है। आप फिर शिकायत करते हैं कि इंग्लिश कंटेंट नहीं दिखाया जाता है। इंग्लिश कंटेंट यहाँ पर आप स्क्रीनशॉट रख सकते हैं इसका, जो हिंदी में बताया गया है वही सेम टू सेम इंग्लिश में लिखा हुआ है। अमेरिकी कांग्रेस का स्वर्ण पदक, अभी क्या हुआ है कि अमेरिकन कांग्रेस में न्यूयॉर्क में फिर से एक प्रस्ताव पारित किया गया है, री मतलब कह सकते हैं री इंट्रोड्यूस किया गया है रिजोल्यूशन, जिसके तहत महात्मा गांधी को प्रस्ताव किया गया है कि कांग्रेस का या कांग्रेशनल गोल्ड मेडल इनको दिया जाए। तो कांग्रेशनल गोल्ड मेडल पाने वाले पहले भारतीय हो सकते हैं। अभी देखना यहाँ पर हो सकते हैं लिखा है मैंने जानबूझकर, क्योंकि ऑफिशियली अनाउंस नहीं किया गया है। मोस्ट लाइकली अनाउंस हो जाएगा एक दो महीने में, आपको मिल जाएगा करंट अफेयर में, लेकिन हो सकते हैं अभी आप याद रखिए, हुए नहीं है, ठीक। तो अगर मतलब एग्जाम में ये भी पूछा जा सकता है कि कांग्रेशनल गोल्ड मेडल के लिए किसका नाम प्रस्तावित किया गया था अमेरिकन कांग्रेस की तरफ से, तो वो उनका नाम होगा महात्मा गांधी मरणोपरांत मेडल के लिए।
जब ऑफिशियल अनाउंस कर दिया जाएगा तो हम आपको आगे करंट अफेयर के वीडियो में अपडेट कर देंगे। अभी तक की यही बात है। बढ़ते हैं हम लोग आगे। राष्ट्रीय युवा पुरस्कार अभी दिया गया है मोहम्मद आजम को। मोहम्मद आजम तेलंगाना के करीमनगर जिले के निवासी हैं। इनको अनुकरणीय नेतृत्व गुणों को प्रदर्शित करने के लिए अभी हाल में राष्ट्रीय युवा पुरस्कार सम्मानित किया गया है। ठीक है, Indian film festival of Melbourne awards 2021 में एक बार देखेंगे आप। इसमें जो अवार्ड इंपॉर्टेंट है वही हमने लिया। वैसे तो कई सारे होते हैं इंक्लूडिंग ऑनरेबल मेंशंस, वो आपको नहीं याद रखने हैं। सर्वश्रेष्ठ फीचर फिल्म सोराई पोत्रू रही थी, ठीक है। और उसके बाद सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन पुरुष, मतलब ये बेस्ट एक्टर फीचर फिल्म में मेल के लिए सूर्य को शिव कुमार को मिला सोराई पोत्रू फिल्म के लिए ही। और सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन महिला फीचर फिल्म के लिए जो अमेजॉन प्राइम पर फिल्म आई थी शेरनी, अच्छी फिल्म है अगर आपने देखी हो तो। खैर, विद्या बालन को इसमें जो है लीड रोल के लिए मिला है। सर्वश्रेष्ठ निर्देशक का अवार्ड मिला है अनुराग बासु को लूडो फिल्म के लिए जो नेटफ्लिक्स पर आई थी। बेस्ट सीरीज का अवार्ड मिला है मिर्जापुर सीजन टू को। उसके बाद पश्चिम बंगाल को पांच अलग अलग कैटेगरीज में स्कॉच अवार्ड की प्राप्ति हुई है। और किस योजना के लिए किस स्कॉच अवार्ड की प्राप्ति हुई है ये इतना डीप मतलब अदर स्टेट वालों को नहीं याद रखना है, अदर देन अगर आप वेस्ट बंगाल pcs की नहीं तैयारी कर रहे हैं तो। तो मतलब हमसे पूछ सकते हैं कि सर्वाधिक स्कॉच अवार्ड ये गवर्नेंस के क्षेत्र में किसे मिले हैं 2021 में, तो पश्चिम बंगाल को मिले हैं, ठीक है। और अलग अलग श्रेणी में कौन कौन से, जैसे प्लेटिनम किस स्कीम के लिए या किस प्रोग्राम के इंप्लीमेंटेशन के लिए, स्वर्ण किस लिए, रजत किस लिए, ये सिर्फ वही लोग याद रखेंगे जो वेस्ट बंगाल pcs की तैयारी कर रहे हैं। बुक्स एंड ऑथर पर आ जाएंगे। बुक्स एंड ऑथर इस महीने काफ़ी सारी आई हैं, खाली मोस्ट इंपॉर्टेंट वाली जो एग्जाम के लिए रेलिवेंट है वो करेंगे। जैसे इन एन आइडियल वर्ल्ड जो है ये कुणाल बसु ने लिखी है, और leopard diaries the rousette in India ये लिखी है वन्यजीव जीव विज्ञानी संजय गुब्बी ने। द अर्थ स्पिनर ये लिखी है अनुराधा रॉय ने किताब, ठीक है। उसके बाद how the earth got its beauty ये लिखी है सुधा मूर्ति ने। Balakot air strike how India avenged Pulwama ये लिखी है मनन भट्ट ने। ऑपरेशन खुकरी ये लिखा है राजपाल पुनिया और सुश्री दामिनी पुनिया ने। Mission domination and unfinished quest ये बोरिया मजुमदार ने लिखी है। और बोरिया मजुमदार अगर आप करंट अफेयर पढ़ते हैं आपको पता होगा ये ज़्यादातर क्रिकेट से रिलेटेड बुक्स लिखते हैं। तो ये मिशन डोमिनेशन भी क्रिकेट से रिलेटेड बुक है। इसमें domestic cricket and international cricket के बहुत सारे पहलुओं पर बात की गई है। The dream of revolution a biography of Jayaprakash Narayan, Jayaprakash Narayan की बायोग्राफी है, इसको पूछ सकते हैं आपसे bpsc में। इसके लेखक कौन है? इसके लेखक हैं बिमल प्रसाद और सुजाता प्रसाद, ठीक है। और dream of revolution biography of Jayaprakash Narayan. उसके बाद accelerating India seven years of Modi government ये लिखी है पूर्व केंद्रीय मंत्री जो मतलब ये टूरिज्म मिनिस्टर रह चुके हैं अगर आपको याद हो तो, के जे अल्फोंस, इन्होंने लिखा है seven years of Modi government. Vice president जी ने इनकी किताब का विमोचन किया था। अगस्त मंथ के काफ़ी इंपॉर्टेंट डेज होते हैं, जैसे कि अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस, ये उनतीस जुलाई को होता है, जुलाई में भी हमने देखा था। Their survival in our hands ये थीम था इस बार अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस का। मुस्लिम महिला अधिकार दिवस ये एक अगस्त को मनाते हैं। किस लिए मनाते हैं हम लोग मुस्लिम महिला का अधिकार दिवस? ये कोई कमेंट करके बता सकता है, ये bpsc में आ चुका है। मुस्लिम महिला अधिकार दिवस हम लोग क्यों मनाते हैं, ठीक। विश्व स्तनपान सप्ताह 2021 ये एक से सात अगस्त तक था। हिरोशिमा डे आपको याद होना चाहिए छः अगस्त को। ट्राइफेड का स्थापना दिवस छः अगस्त को, ठीक। उसके बाद जैवलिन थ्रो डे, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। भारतीय एथलेटिक्स महासंघ ने फैसला किया है कि ओलंपिक स्वर्ण पदक विजेता नीरज चोपड़ा के सम्मान में हर साल सात अगस्त को भाला फेंक दिवस मनाया जाएगा, यानी कि जैवलिन थ्रो डे, बहुत इंपॉर्टेंट।
उसके बाद सातवां राष्ट्रीय हथकरघा दिवस यानी हैंडलूम डे होता है सात अगस्त को, और अगस्त क्रांति दिवस या फिर भारत छोड़ो दिवस होता है, ये होता है आपका आठ अगस्त को, ठीक है। भारत छोड़ो का नारा किसने दिया था ये आप हमको जल्दी से कमेंट करके बताइए। हिरोशिमा की बॉम्बिंग के बाद नागासाकी में बॉम्बिंग, बॉम्बिंग हुई थी, तो उसमें नागासाकी दिवस मनाते हैं तीन दिन बाद नौ अगस्त को। विश्व लॉयन डे यानी कि विश्व सिंह दिवस, बा, बाघ दिवस जो है उनतीस जुलाई को, सिंह दिवस जो है दस अगस्त को, ज़्यादा अंतर नहीं है। और वर्ल्ड बायोफ्यूल डे होता है दस अगस्त को, विश्व हाथी दिवस होता है बारह अगस्त को, ठीक है। और साथ ही विश्व युवा दिवस भी होता है। राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाते हैं हम लोग? जनवरी में बारह तारीख को। उसके बाद विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस अभी हाल में मोदी जी ने कहा है कि चौदह अगस्त को हम लोग मनाएंगे विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस के रूप में। वर्ल्ड ह्यूमैनिटेरियन डे उन्नीस अगस्त को मनाएंगे हम लोग, अक्षय ऊर्जा दिवस मनाएंगे बीस अगस्त को, सद्भावना दिवस मनाएंगे बीस अगस्त को, विश्व संस्कृत डे मनाएंगे बाईस अगस्त को, संस्कृत सप्ताह मनाया गया उन्नीस से पच्चीस अगस्त को, और आइकॉनिक वीक के रूप में मनाया गया इसको तेईस से उनतीस अगस्त को, ठीक है। डिफेंस की काफ़ी सारी एक्सरसाइजेस कंडक्ट हुई है कोविड थर्ड वेव से आने से पहले, मतलब सेकंड खत्म होने के बाद। तो स्वदेशी विमान वाहक पोत जिसको हम लोग बोल रहे हैं P seventy one code name Vikrant, इसने अपनी पहली समुद्री यात्रा पूरी की है। चार अगस्त को कोची से रवाना हुआ था ये, ठीक है। तो स्वदेशी विमान कह रहे हैं मेक इन इंडिया के तहत बनाया गया है। इसमें जो भी पार्ट्स लगे हुए हैं छिहत्तर परसेंट इंडिजिनसली डेवलप्ड है, इसको जो है स्वदेशी विमान वाहक पोत कहा जा रहा है, ठीक है। Indra navy twenty one, Indra exercise हम किसके साथ करते हैं? ये रशिया के साथ करते हैं। इंद्र नेवी का हो गया मतलब ये नौसेना की एक्सरसाइज है, सिंपल। इंडिया इंडोनेशिया कॉर्पोरेट का ये छत्तीसवां संस्करण था। कॉर्पोरेट का यहाँ पर मतलब है कोऑर्डिनेटेड पेट्रोल, ठीक। और I N S Saryu ने इसमें भाग लिया था, एक बार देख सकते हैं। उसके बाद अंतर्राष्ट्रीय सैन्य खेल ये कहाँ पर आयोजित होंगे ये पूछा जा सकता है आपसे पेपर में। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट यही है कि इंटरनेशनल आर्मी गेम्स 2021 कहाँ पे हुए अगर पूछ लें तो इसका आंसर हो जाएगा रशिया, ठीक। और इन्हीं को वार ओलंपिक्स भी कहा जाता है। उसके बाद मालाबार एक्सरसाइज 2021 गुआम यूएस में हुई थी। भारत, अमेरिका, जापान, ऑस्ट्रेलिया, ये क्वाड देश जो है इंडो पैसिफिक में गुआम तट पर इसमें शामिल हुए थे। उसके बाद ऑपरेशन ब्लू फ्रीडम, केंद्रीय सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री डॉक्टर वीरेंद्र कुमार ने जो आज़ादी का अमृत महोत्सव मना रहे हैं 2022 में हमारी आज़ादी की पचहत्तरवीं वर्षगांठ होगी, उसके अवसर पर डॉक्टर अंबेडकर इंटरनेशनल सेंटर नई दिल्ली में ऑपरेशन ब्लू फ्रीडम नामक एक विश्व रिकॉर्ड अभियान को हरी झंडी दी गई है। सियाचिन ग्लेशियर तक पहुंचना है, ठीक है। भी सियाचिन ग्लेशियर से रिलेटेड क्वेश्चन आया था वेस्ट बंगाल pcs के पेपर में जो अगस्त में हुआ था कि बताइए सबसे ऊंचा ग्लेशियर कौन सा है। सियाचिन है, ससानी नहीं है, ठीक है। तो सियाचिन ग्लेशियर तक पहुंचने के लिए ये विकलांगों का या फिर दिव्यांगों का हम लोग कह सकते हैं डिफरेंटली एबल्ड पीपल्स का अभियान होगा। अच्छा, इस पूरी कहानी में लोग इग्नोर कर देते हैं कि हमसे क्वेश्चन क्या पूछा जा सकता है। Operation blue freedom is related to what, ये सब पूछ सकते हैं। यूपीएससी पेपर में ऐसे ही मतलब यूपीएससी जो वनडे एग्जाम कराता है वो ये सब पूछता है। ऑपरेशन ब्लू फ्रीडम किससे रिलेटेड है, तो आप इसको ये कंफ्यूज करने के लिए लिख देंगे ब्लू इकोनॉमी, ठीक, ब्लू इकोनॉमी से रिलेटेड कह देंगे, ब्लू कार्बन से रिलेटेड कह देंगे, जबकि एक्चुअली किससे रिलेटेड है, ये रिलेटेड है आपका ये आ, मतलब पहली बार डिफरेंटली एबल्ड पीपल की सबसे बड़ी टीम नया विश्व रिकॉर्ड बनाने जा रही है, ये सबसे ऊंचे ग्लेशियर पर पहुंचने के लिए।
इंग्लिश वर्जन का कंटेंट यहाँ पर लगा हुआ है, आप इसका स्क्रीनशॉट रख सकते हैं। बढ़ते हैं हम लोग आगे। जायद तलवार 2021, ठीक है, संयुक्त अरब अमीरात की अमेरिका के माफ़ कीजिएगा, संयुक्त राज्य अमीरात की नौसेना के साथ भारतीय नौसेना ने अबू धाबी के तट पर जो अभ्यास किया है उसको जायद तलवार बोल रहे हैं। तो जायद तलवार क्या है या किसके साथ हम लोग करते हैं, तो आपको पता होना चाहिए, यूएई के साथ ये अभ्यास हम लोग करते हैं। ठीक, कहाँ पर हुआ? अबू धाबी में। कुछ लोग फंबल होने पर बहुत परेशान हो जाते हैं, कमेंट में लिख देते हैं कि पढ़ाना नहीं आता, सीख के आओ। राफेल विमान का दूसरा स्क्वाड्रन आ चुका है, पश्चिम बंगाल में यहाँ पर आया था, बंगाल के हासीमारा एयरबेस में आया था। सबसे पहला जो मतलब सेट है ये कहाँ पर आया था ये आपको जरूर पता होना चाहिए, अंबाला में आया था। ठीक है, ये पुराना भी पूछ लेते हैं कई बार करंट अफेयर। भारत तिब्बत सीमा पुलिस बल, जिसको हम लोग इंडो टिबेटन बॉर्डर फोर्स बोलते हैं, इन्होंने अभी क्या किया है कि first women officers in combat को पहली बार तैनात किया है। इंडो टिबेटन फोर्स मतलब फोर्स की पहली दो महिला ऑफिसर्स इन कॉम्बैट हैं ये आईपीएस ऑफिसर्स, प्रकृति और दीक्षा। ठीक है, ये कंपनी कमांडर्स के तौर पर आईटीबीपी बटालियन में शामिल हुई हैं और आईटीबीपी की पहली दो महिला ऑफिसर्स इन कॉम्बैट हैं, ये याद रखना है आपको। अल मुहैद अल हिंद, ये अभ्यास हम किसके साथ करते हैं? ये यूएई के साथ नहीं करते हैं, अभी करते हैं सऊदी अरब के साथ। सऊदी अरब यूएई में कंफ्यूज मत होइएगा। अल मुहैद अल हिंद ये किसका है? सऊदी अरब का है। और यूनाइटेड अरब एमिरेट्स का क्या है? यूनाइटेड अरब एमिरेट्स जो हमने किया है वो है आपका जायद तलवार, और जो हमने यहाँ पर सऊदी के साथ किया है वो है अल मुहैद अल हिंद। ठीक, हेरिटेज कोस्टल पोर्ट पर कॉल करने वाला पहला आईएनएस कौन सा बन गया है? यह है आईएनएस खंजर। आईएनएस खंजर ओडिशा के गोपालपुर के हेरिटेज तटीय बंदरगाह पर कॉल करने वाला पहला भारतीय नौसेना जहाज बन गया है। सिंपल। ये सब जो चीज़ें हो रही हैं ये किस लिए हो रही हैं? क्योंकि आज़ादी का अमृत महोत्सव हम लोग मना रहे हैं, बहुत सारे इवेंट्स इसमें होंगे। अच्छा, आज़ादी का अमृत महोत्सव कब से कब तक चलेगा, इसमें कंफ्यूजन था लोगों को, वो हमने क्लियर किया था अपने क्विज वाले पेड ग्रुप में, अब यहाँ भी बता दे रहे हैं। आज़ादी का अमृत महोत्सव कब से कब तक चलेगा, एग्जैक्टली ये क्वेश्चन आ जाए पेपर में तो आप क्या मार्क करेंगे? 12 मार्च 2021 से लेकर, ठीक है, 12 मार्च 2021 से लेकर 15 अगस्त 2022 तक पिछहत्तर सप्ताह पूरे हो रहे हैं और यही है आज़ादी का अमृत महोत्सव का पूरा टाइमलाइन। हालांकि बिल्कुल ऑफिशियली कहा गया है कि पिछहत्तर वीक पूरे होने के अगले वर्ष तक यानी कि 15 अगस्त 2023 तक सेलिब्रेशन चलते रहेंगे। ठीक है, पिछहत्तर वीक कब से कब तक काउंट हो रहे हैं ये बता दिया, लेकिन एक साल बाद तक यानी कि 15 अगस्त 2023 तक ये सेलिब्रेशन चलते रहेंगे, ये ध्यान रखिएगा आप। ठीक है, कोंकण नाम से अभ्यास हम किसके साथ करते हैं? कोंकण नाम से अभ्यास हम लोग करते हैं ब्रिटेन के साथ, और ये आईएनएस ताबार यहाँ पर गया था इंग्लिश चैनल में इसमें पार्टिसिपेट करने के लिए। ठीक है, दुनिया का सबसे ऊंचा mobile air traffic control tower ये लद्दाख में अभी जो है खोला गया है, और भारतीय वायुसेना ने लद्दाख में एडवांस लैंडिंग ग्राउंड में दुनिया की दुनिया का सबसे ऊंचा mobile air traffic control tower यहाँ पर बनाया है। तो दुनिया का सबसे ऊंचा mobile air traffic control tower कहाँ पर? लद्दाख में। बढ़ते हैं आगे हम लोग। निर्भय मिसाइल का परीक्षण किया गया था, ये India first indigenously developed technology cruise missile है, आईटीसीएम। उसके बाद जज्बा तिरंगा, जज्बा तिरंगा जम्मू कश्मीर में ये किया गया था सेना के द्वारा, 400 किलोमीटर जज्बा तिरंगा रिले मैराथन किया गया था। उसके बाद बहुराष्ट्रीय सी कैट अभ्यास, सी कैट कहाँ पर हुआ था सबसे पहले? सिंगापुर में, ये लोकेशन इंपॉर्टेंट है। ये मल्टीलेटरल एक्सरसाइज थी, यानी कई सारे देशों में इसमें पार्टिसिपेट किया था और इसमें भारत ने भी पार्टिसिपेट किया था।
पांचवा, भारत कजाकिस्तान संयुक्त प्रशिक्षण अभ्यास जो कजाकिस्तान में हुआ, इसको काजिंद बोलते हैं। तो काजिंद ये हुआ था और ये कजाकिस्तान में हुआ था, ठीक? बस इतना याद रखना काफ़ी है। सशस्त्र बलों के महिला पर्वतारोहण दल ने हिमाचल प्रदेश में जो माउंट मणिरंग है उस पर जाकर तिरंगा फहराया है, ठीक है। ये भी आज़ादी के अमृत महोत्सव का एक पार्ट हम लोग कह सकते हैं, सिंपल। आप हमको ये कमेंट करके बताइए कि highest peak of Himachal Pradesh कौन सी है, highest peak of Himachal Pradesh, ये आप हमको कमेंट करके बताएंगे। उसके बाद भारत रशिया संयुक्त सैन्य अभ्यास इंद्र, नेवी इंद्र ऊपर देख चुके हैं हम, और ये जो है आपका इंद्र नाम से सेना की एक्सरसाइज होती है। अब उसमें एविया इंद्र लगा दें तो वो हो जाती है आपकी एयरफोर्स की एक्सरसाइज। तो इंद्र नाम से हम तीनों एक्सरसाइज करते हैं रशिया के साथ। तो ये हमने इंद्र का मतलब ये सैन्य अभ्यास भी किया और नेवल नेवल एक्सरसाइज भी किया, एयर वाला नहीं किया। डिफेंस इंडिया स्टार्टअप चैलेंज का फिफ्थ संस्करण इस बार हो रहा है। तो बस यही हमारे लिए काम का है कि 2021 में हम डिफेंस इंडिया स्टार्टअप चैलेंज का कौन सा वर्जन यहाँ पर कर रहे हैं संचालित, तो ये है फिफ्थ, ठीक। संयुक्त नौसैनिक अभ्यास जायर अल बहर, जायर अल बहर फारस की खाड़ी में हुआ था, ठीक है। भारतीय नौसेना और कतर एमरी नेवल फोर्स के बीच ये संयुक्त सैन्य अभ्यास हुआ था, ठीक है। तारीख इसमें नहीं याद रखना होता है, आप पूछते हैं कि क्या ये याद रखना चाहिए, नहीं। हिंदुस्तान टू टू एट विमान का परीक्षण कानपुर में किया गया था। यूपी जीके से रिलेटेड फैक्ट इस वजह से लिया है। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड की जो फैसिलिटी है कानपुर में, यहाँ पर जो है हिंदुस्तान 228 नामक जो ये सिविलियन एयरक्राफ्ट है, इसका परीक्षण किया गया है, ठीक। उड़ान स्कीम के तहत कई सारे एयरक्राफ्ट हम इंडिजिनसली डेवलप कर रहे हैं, उसी के क्रम में ये है आपका हिंदुस्तान 228 और इसका परीक्षण कानपुर में किया गया था। हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड यहाँ पर फैसिलिटी उपलब्ध है कानपुर में, वहाँ पर, ठीक है। आर्मी 2021 में भारतीय पवेलियन का उद्घाटन, अगर ये आपसे पूछ लें आर्मी 2021 ये हुआ कहाँ पर है, ये हुआ है रशिया में, और भारत की तरफ से भी आ, मतलब वहाँ पर अपना प्रदर्शनी लगाई गई थी जिसको पवेलियन बोलते हैं। ये कहाँ पर हुआ था? ये आपका मॉस्को रशिया में लगा था, ये आपका आर्मी 2021। ये एक्सपो होता है एक तरीके का, ठीक है, एक्सपो मतलब प्रदर्शनी है सिंपली।
obituaries हम लोग कवर करेंगे अगस्त 2021 मंथ की। सबसे पहले पद्मा सचदेव, पद्मा सचदेव जो है डोगरी भाषा की पहली मॉडर्न कवित्री मानी जाती हैं, ठीक है। आप हमको ये कमेंट करके बताइए कि डोगरी भाषा को कब शेड्यूल्ड लैंग्वेजेस में किस वर्ष शामिल किया गया था, आप बताइए कमेंट करके। नंदू नाटेकर ये भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ी रहे हैं, ये नहीं रहे। नंदू नाटेकर भारत के पहले बैडमिंटन खिलाड़ी माने जाते हैं जिन्होंने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पदक जीता था। मान कौर ये चंडीगढ़ से थी, वयोवृद्ध एथलीट, इनका निधन हुआ। कासरगोड पट्टन शेट्टी गोपाल राव, ये भारत पाक युद्ध जो उन्नीस सौ इकहत्तर में हुआ था उसके नायक कोमोडोर थे, ये नहीं रहे। उसके बाद कल्याण सिंह, इनका निधन हुआ, उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और राजस्थान हिमाचल प्रदेश के पूर्व राज्यपाल रह चुके हैं। ये पेपर में आ सकता है आरओ पेपर में कि किस किस राज्य के राज्यपाल रहे थे कल्याण सिंह जी, ठीक है। इनके बारे में ब्रीफ में जरूर पढ़िएगा। आरओ पेपर में यूपी जी के यूपी करंट काफ़ी डीप से आता है, तो ये आ सकता है, इससे प्रश्न बनने की संभावना है। चिन्मय चटर्जी ये भारत भारतीय फुटबॉल टीम के पूर्व डिफेंडर थे, मतलब कुल मिलाकर एक फुटबॉलर थे भारत भारतीय टीम की तरफ से। और ओ चंद्रशेखरन ये भारत के फुटबॉलर और ओलंपियन थे, ठीक। इतनी obituary इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए, अदर मुझे नहीं लगता कि कोई इंपॉर्टेंस रखती है एग्जाम के लिए।
अब हम स्कीम्स पर आ जाते हैं। सबसे पहले स्कीम्स काफ़ी काफ़ी ज़रूरी है, चूँकि ये यूपी से संबंधित भी है और वैसे तो इंपॉर्टेंट है ही। उभरते सितारे फंड के बारे में बात की जा रही है। सबसे पहले मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस की है। स्कीम को लखनऊ में लॉन्च किया गया है निर्मला सीतारमण जी के द्वारा। और इस ये उभरते सितारे फंड का उद्देश्य क्या है कुल मिलाकर के एमएसएमई कंपनीज को यहाँ पर प्रमोट करना, उनके लिए धन की व्यवस्था करना। फंड की स्थापना एग्जिम बैंक और सिडबी ने की है, ये ध्यान रखिएगा, ठीक। एग्जिम बैंक और सिडबी ने। सिडबी का हेडक्वार्टर कहाँ है ये आप कमेंट करके बताएंगे। गति शक्ति योजना, गति शक्ति योजना उन फ्लैगशिप स्कीम्स में से एक है जो पचहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस पर जो है, मतलब ये, मतलब ये पचहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस का आह्वान करते हुए मोदी जी ने यहाँ पर दो हज़ार इक्कीस में पंद्रह अगस्त को अनाउंस किया। गति शक्ति सौ लाख करोड़ रुपए की यहाँ पर परियोजना है। डिफरेंट डिफरेंट फेसेस में इसको इंप्लीमेंट किया जाएगा। काफ़ी मतलब लॉन्ग टर्म की योजना है, इसको ऐसे मत समझिएगा कि एक साल में सरकार इतने पैसे खर्च कर देगी। युक्त धारा पोर्टल, युक्त धारा पोर्टल किस मिनिस्ट्री का है? तो युक्त धारा पोर्टल को यहाँ पर विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्रालय द्वारा लॉन्च किया गया है। इसको इसरो और ग्रामीण विकास मंत्रालय द्वारा संयुक्त रूप से डेवलप किया गया है, ठीक। अभी है क्या, मान लीजिए पूछ लें व्हाट इज युक्त धारा, और सिंपल ऑप्शंस हो तो आपको ये जरूर याद रखना है कि रिमोट सेंसिंग और जीआईएस बेस्ड जानकारी का उपयोग करके मनरेगा परिसंपत्तियों की योजना को सक्षम करने के लिए इसको बनाया गया है, ठीक। और अगर सिंपल टर्म्स में बोलें तो जियो स्पेशियल प्लानिंग पोर्टल है युक्त धारा, ठीक है। उसके बाद फास्ट ट्रैक विशेष न्यायालयों के लिए केंद्र प्रायोजित योजना है। चार अगस्त 2021 को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने फास्ट ट्रैक विशेष न्यायालयों के लिए केंद्र प्रायोजित योजना को अगले दो वर्ष में जो है लागू करने की यहाँ पर मंजूरी दी है। कुल मिलाकर यही है कि जो पेंडिंग केसेस हैं उनको जल्दी जल्दी निपटान उनका किया जाए। पानी माह या फिर वाटर मंथ कहाँ पर सेलिब्रेट किया गया, ये जरूरी है जानना, ये लद्दाख में किया गया पहली चीज़, ठीक। और इसका उद्देश्य क्या है, वही कि कुल मिलाकर जो सेफ ड्रिंकिंग वाटर है उसके बारे में अवेयरनेस क्रिएट करने के लिए और उसको कैसे हम कंजर्व कर सकते हैं, इसकी इंपॉर्टेंस रूरल, रूरल कम्युनिटी को लद्दाख में बताने के लिए, ठीक। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस फॉर ऑल ये इनिशिएटिव कौन कर रहा है, इसमें इंटेल के साथ मिलकर के सीबीएसई बोर्ड इसको लाना चाह रहा है। और कुल मिलाकर एआई बेस्ड जितनी भी सामान्य जानकारी होनी चाहिए उसको प्रमोट करना चाहता है इंटेल के साथ मिलकर के सीबीएसई की, मतलब कृत्रिम बुद्धिमत्ता के बारे में बुनियादी समझ भारतीयों में डेवलप हो सके। ये बहुत बहुत ज़रूरी न्यूज़ है और एग्जाम में आने लायक न्यूज़ है, यूपी के सभी एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। उज्ज्वला योजना 2.0 का यहाँ पर उद्घाटन हुआ है, प्रधानमंत्री मोदी जी ने उत्तर प्रदेश के महोबा से किया है, ये बहुत ज़रूरी है, लोकेशन यहाँ पर पूछ सकते हैं। और आप हमको एक कमेंट करके बताएंगे कि क्या इसका कोई टारगेट रखा गया है, जैसे उज्ज्वला 1.0 में रखा गया था पाँच करोड़ का, फिर उसको आठ करोड़ तक कर दिया गया था। उज्ज्वला 2.0 का क्या टारगेट रखा गया है, क्या कोई टारगेट नहीं रखा गया है? आप कमेंट करके बताइए। राष्ट्रीय खाद्य तेल मिशन, और इसमें बेसिकली फोकस है पाम ऑयल पर, ठीक है। तो पाम ऑयल पर केंद्रित ये मिशन है और इसमें जो है हम कब तक इसको जो है इसका उत्पादन बढ़ाना चाहते हैं, 2025-26 तक हम पाम ऑयल के प्रोडक्शन को 11 लाख मीट्रिक टन तक ले जाना चाहते हैं। ये लक्ष्य एक बार जरूर आप ध्यान रखिएगा।
दीनदयाल अंत्योदय योजना, राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन यानी कि नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन जो चल रहा है, तो इसमें 12 अगस्त 2021 को आत्मनिर्भर नारी शक्ति से संवाद कार्यक्रम किया गया था। तो उसके अंतर्गत क्या है कि डे एन यू एल एम के तहत ये जो जितनी भी देखिए डे एन यू एल एम एक होता है, एक होता है एन आर एल एम। तो इसमें क्या फ़र्क है कि मतलब एक Deendayal Upadhyay national urban livelihood mission होता है, इसको एन यू एल एम बोलते हैं, और एन आर एल एम क्या होता है, नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन। तो ये वाला basically national rural livelihood mission संबंधित है। आत्मनिर्भर नारी शक्ति संवाद ये हुआ था कि जितने भी सेल्फ हेल्प ग्रुप्स इस योजना के तहत लाभान्वित हो रहे हैं, उससे उस सेल्फ हेल्प ग्रुप्स की महिलाओं से इंटरेक्शन किया था प्रधानमंत्री जी ने इसमें, ठीक है। वृक्ष बंधन योजना, वृक्ष बंधन योजना ट्राइफेड की तरफ से आई थी। जैसे रक्षाबंधन है तो रक्षाबंधन में जो है जनजातीय महिलाओं ने इको फ्रेंडली राखी बनाई थी और जो है औरंगाबाद डिस्ट्रिक्ट में वृक्ष बंधन परियोजना लॉन्च की गई थी ट्राइफेड के द्वारा। 1100 जनजातीय महिलाओं ने रक्षाबंधन में देशी पेड़ों के बीज से इको फ्रेंडली राखी जो है बनाई थी। ट्राइफेड इन सब उत्पादों को बेचने में भी ट्राइबल्स की हेल्प करता है, ये सब आप जानते आ रहे हैं। और ये हर त्यौहार में ये कुछ ना कुछ इनिशिएटिव लेकर के आते रहते हैं। राजीव गांधी ग्रामीण भूमिहीन मजदूर न्याय योजना, ये छत्तीसगढ़ सरकार की योजना है। छत्तीसगढ़ सरकार इसमें जो है क्या अनुदान करेगी इतना जरूरी नहीं है। सी जी पी सी एस की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो इसके बारे में डीप से पढ़िएगा। बस इतना याद रखना काफ़ी अदर स्टेट के कैंडिडेट्स के लिए कि राजीव गांधी ग्रामीण भूमिहीन मजदूर न्याय योजना जो है छत्तीसगढ़ सरकार की है। ये काफ़ी जरूरी है। लिथियम की खोज पर परियोजना यानी कि project on lithium exploration geological survey of India की तरफ से आया है और ये आंध्र प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, झारखंड, छत्तीसगढ़, राजस्थान, जम्मू कश्मीर, इन सात राज्यों में ये मतलब कुल मिलाकर अपना सर्वे करेंगे कि कहाँ कहाँ पर हमको जो है उत्खनन से लिथियम प्राप्त हो सकता है। आपको पता है कि पहले geological survey of India survey करता है और रिपोर्ट्स देता है, उसके बाद हमारा खनन मंत्रालय जो है उनकी रिपोर्ट्स के आधार पर खनन करता है। तो आंध्र प्रदेश, अरुणाचल प्रदेश, झारखंड, छत्तीसगढ़, राजस्थान और जम्मू कश्मीर, इन राज्यों में जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया देखेगा कि कहाँ कहाँ पर लिथियम एक्सप्लोरेशन की संभावनाएं हो सकती हैं। कृषिकरण योजना, कृषिकरण योजना केरल गवर्नमेंट लाई है। कृषिकरण योजना के तहत एक मिनी पॉली हाउस बनाया जा रहा है जो कि एक प्रकार का ग्रीन हाउस है, ठीक। स्माइल स्कीम जो है ये सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय की है और स्माइल का यहाँ पर फुल फॉर्म है support to marginalised person for livelihood and enterprise, ठीक है। और जो है सेंट्रल सेक्टर की एक सब स्कीम है scheme for comprehensive rehabilitation of beggars, ये भी जो है स्माइल में ही शामिल है। नस्लवाद की चुनौतियों से निपटने के लिए एक स्थायी निकाय का गठन किया जाएगा। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने मंजूरी दे दी है कि कुल मिलाकर जो है जितनी भी हम लोग कह सकते हैं कि अफ्रीकन मूल के जितने भी एथनिक ग्रुप्स हैं उनके खिलाफ जो स्टीरियोटाइप्स हैं और जितनी भी गलत धारणाएं हैं उनके कलर को लेकर, उनके रहन सहन को लेकर, तो उसके खिलाफ मतलब या फिर उससे निपटने के लिए, उसकी बुराइयों को दूर करने के लिए एक परमानेंट फोरम बनाया गया, बनाया जाएगा। Permanent forum of people of African origin ऐसा करके बनाया जाएगा। तेलंगाना दलित बंधु योजना, इसको पीटी के पेपर में पूछा गया था, काफ़ी रिसेंट करंट अफेयर आया था। तो तेलंगाना दलित बंधु योजना जो है आ, कुल मिलाकर वहाँ के मुख्यमंत्री ने लॉन्च की और कुल मिलाकर जो दलित परिवार है वो सीधे दस लाख रुपए के कैश बेनिफिट का जो है लाभान्वित ये लाभार्थी बनेगा हम लोग कह सकते हैं।
पीटी के पेपर में पूछा गया था कि ये दलितों के लिए स्कीम कौन सा राज्य लेकर के आया था, तो दलित बंधु योजना है तेलंगाना की। समग्र शिक्षा योजना जो है इसका टेन्योर बढ़ा दिया गया है। समग्र शिक्षा योजना को 2021-22 से अब 2025-26 वित्तीय वर्ष तक बढ़ा दिया गया है, पाँच वर्ष की अवधि के लिए, ये आपको याद रखना है।
अब आ जाते हैं हम लोग स्पोर्ट्स इवेंट्स पर। खेल घटनाक्रम में पहला भारत का स्वर्ण पदक जीतना। भारत की तरफ से नीरज चोपड़ा ने जैवलिन थ्रो में सत्तासी दशमलव पाँच आठ मीटर लंबा थ्रो जो किया था और काफ़ी वीडियोस उसका वायरल हुआ। ये तो पहला बताने की ज़रूरत नहीं है, किसी भी कॉमन इंडियन को ये पता होगा। महिलाओं की ट्रिपल जंप में नया रिकॉर्ड बनाया था वेनेजुएला की यूली, यूलिमार रोजास ने। टोक्यो ओलंपिक खेलों में पंद्रह दशमलव छः सात मीटर की छलांग के साथ स्वर्ण पदक जीतकर ट्रिपल जंप में अब तक का नया रिकॉर्ड बनाया, यानी कि इतना लंबा जंप किसी ने नहीं मारा है। कई सारे ऐसे रिकॉर्ड्स हैं और कई सारे जो भारतीय लोगों ने जो पदक जीते हैं, किसी ने ब्रॉन्ज अगर जीता है तो उसी इवेंट में सिल्वर किसने जीता, गोल्ड किसने जीता, ये सब चीज़ें पूछ सकते हैं। इस वजह से मैंने कहा कि आप ओलंपिक वाला वीडियो एक बार जरूर देखिएगा। टेनिस प्रतियोगिता विनर्स ओपन 2021, ये जो है इसमें महिला एकल पुरुष एकल किसने जीता एक बार देखिएगा। महिला एकल जीता है एंड्रिया पेटकोविक ने, ये जर्मनी से हैं। उसके बाद टेनिस प्रतियोगिता सिटी ओपन, मतलब सिटी ओपन 2021 में पुरुष एकल में जीता जैनिक सिनर ने और पुरुष एकल उप उपविजेता कौन रहे, मैकेंजी मैकडोनल्ड। उसके बाद महिला सिंगल्स में जो है ये रही जैनिक सिनर। एक्चुअली इसमें भी मेंस का लिखा हुआ है, इसमें खाली मेंस वाला इवेंट आप ध्यान रखिएगा, इसमें मेंस सिंगल्स वाला, ठीक है, कौन जीता और कौन रनर अप रहा, बस इतना ध्यान रखना काफ़ी है। मुबाडाला सिलिकॉन वैली क्लासिक, ये जो है टेनिस प्रतियोगिता हुई थी, इसमें महिला एकल में किसने जीता, डैनियल कॉलिंस ने, और हराया किसको, ये हराया डारिया कसात्किना को। उसके बाद F I D E chess world cup 2021, ये किसने जीता, चेस वर्ल्ड कप 2021 ये जैन क्रिस्टोफ डूडा ने जीता था, जो कि पोलैंड से हैं, ठीक है। और ये सोशी रशिया में हुआ था आपका F I D E world cup chess का। उसके बाद F I D E women's ये जो है चेस वर्ल्ड कप हुआ था, इसको किसने जीता, अलेक्जेंड्रा कोस्टनियूक, ये है रशिया से। पीवी सिंधु ने जो है ब्रॉन्ज मेडल जीता, सिल्वर वाला मैच ही हार गई थी। उसके बाद अगले ही दिन उन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता था चीन की ही बिंग जियाओ को हराकर, ये याद रखना है आपको, ही जिंग बियाओ को हराया, बिंग जियाओ एक्चुअली। और इन्होंने एक रिकॉर्ड बनाया कि दो इंडिविजुअल मेडल जीतने वाली ये पहली भारतीय महिला एथलीट बनी किसी भी ओलंपिक में। ओवरऑल ओलंपिक में दो मेडल जो है किसी भी भारतीय महिला के पास नहीं थे इंडिविजुअल वाले, सिवाय अब पीवी सिंधु के। तू ठान ले करके सॉन्ग जो मोहित चौहान ने गाया था वो ऑफिशियल थीम सॉन्ग था टोक्यो ओलंपिक का भारत की तरफ से, और पैरालंपिक के लिए भारत का सॉन्ग है कर दे कमाल तू। कर दे कमाल तू किसने गाया है, संजीव सिंह ने, जो कि खुद एक जो है पैरा एथलीट है, उन्होंने गाया है। हंगेरियन ग्रैंड प्री किसने जीती है, तो ये जीती है एस्टेबन ओकॉन ने, बस इतना याद रखना काफ़ी है। किसने जीती, एस्टेबन ओकॉन ने। टेस्ट क्रिकेट में तीसरे सर्वाधिक विकेट लेने वाले गेंदबाज बन गए हैं जिमी एंडरसन, जेम्स एंडरसन इनको बोलते हैं। अभी तक अनिल कुंबले थे, अनिल कुंबले को इन्होंने पीछे छोड़ दिया है, छह सौ उन्नीस विकेट थे अनिल कुंबले के, ठीक है। अब वो अनिल कुंबले आ गए चौथे स्थान पर। टॉप पर कौन है, मुथैया मुरलीधरन है अपने 800 विकेट के साथ, दूसरे पर शेन वॉर्न है 708 विकेट के साथ, अब जेम्स एंडरसन आ गए हैं तीसरे नंबर पर। और कुल मिलाकर फास्ट बॉलर्स की कैटेगरी में सर्वाधिक विकेट लेने वाले विश्व के गेंदबाज हैं टेस्ट क्रिकेट में जेम्स एंडरसन। जो क्रिकेट वगैरह देखते हैं उनको ये सब याद होगा, जिन्हों नहीं याद था उनके लिए हमने बता दिया।
डूरंड कप जो है खेला जाएगा इसका एक संस्करण पाँच सितंबर से तीन अक्टूबर के बीच, और ये कोविड की वजह से पिछले साल डिले हो गया था। अब ये ओलंपिक की टैली एक बार जरूर देख लीजिएगा, टैली जो है डायरेक्टली एग्जाम में आ सकता है, ठीक है। तो टैली में टॉप पर कौन है? संयुक्त राज्य अमेरिका है, ठीक। इनके टोटल मेडल जरूर देखिएगा एटलीस्ट, ठीक। 113 पदक के साथ दूसरे पर चीन है अट्ठासी पदक के साथ, जापान है तीसरे नंबर पर अट्ठावन पदक के साथ, भारत के सात पदक हैं, याद रखना आसान है, एक स्वर्ण, दो रजत और चार कांस्य। टोक्यो पैरालंपिक शुरू हो चुका है और भारत की तरफ से मेडल भी आ गए हैं। इसको इस वीडियो में नहीं कवर कर पाएंगे, पैरालंपिक का अलग से आपको पिक दे दी जाएगी जब पैरालंपिक कंप्लीट हो जाएगा। टोक्यो पैरालंपिक में अब तक का सबसे बड़ा दल भेजा गया है और कितने एथलीट भेजे गए हैं? चौवन पैरा एथलीट भेजे गए हैं जो नौ तरह के स्पोर्ट्स डिसिप्लिन में भाग लेंगे। स्प्लिम्बर्गो ओपन शतरंज टूर्नामेंट ये किसने जीता है? रौनक सधवानी ने। जुलाई मंथ के लिए ICC player of the year ये अनाउंस कर दिया गया है शाकिब अल हसन पुरुषों में, और वेस्ट इंडीज टीम की कप्तान जो है, महिला टीम की कप्तान स्टेफनी टेलर, ये दो रहे हैं पुरुष और महिला क्रमशः player of the month ICC के द्वारा। भारत के शीर्ष 11 साइकिलिंग पॉइनियर्स की घोषणा की गई है, मतलब ग्यारह शहरों को साइकिलिंग पॉइनियर्स का खिताब दिया गया है। तो इसमें एक बार नज़र जरूर मार लीजिएगा, क्योंकि इसमें पूछ सकते हैं कि कौन सा जो है भारत का 11 साइकिलिंग पॉइनियर शहर में से एक नहीं है, ठीक, इनको देखिएगा एक बार। विश्व एथलेटिक्स अंडर ट्वेंटी चैंपियनशिप में जो कि केन्या के नैरोबी में हुई थी, इसमें झांसी की 17 वर्षीय युवा एथलीट शैली सिंह ने लॉन्ग जंप स्पर्धा में इतने मीटर की छलांग लगा करके रजत यानी कि सिल्वर मेडल जीता, ठीक है। ये आप याद रखिएगा क्योंकि ये झांसी से हैं, एक बार जरूर देखिएगा इनका नाम, ठीक है। क्या नाम है इनका? शैली सिंह। उसके बाद मेसी जो है पेरिस सेंट जर्मन में शामिल हो गए हैं, बार्सिलोना क्लब से खेलते थे, अभी तक हमको यही याद था, लेकिन अब वो जो है हट गए हैं यहाँ से, पेरिस सेंट जर्मन में अब ये शामिल हो गए हैं अगले दो साल के लिए। उन्मुक्त चांद ने जो है संन्यास की घोषणा कर दी है, अंडर नाइनटीन विश्व कप विजेता टीम के कप्तान रह चुके हैं और अभी सभी खेलों से उन्होंने संन्यास ले लिया है, ज़्यादा कोई इंटरनेशनल मैच वो नहीं खेल पाए। भारत के उनहत्तरवें शतरंज ग्रैंड मास्टर कौन है? हर्षित राजा, ठीक है, हर्षित राजा, इनका नाम ध्यान रखिएगा। अब अड़सठवें का नाम ध्यान रखना जरूरी नहीं है क्योंकि अब उनहत्तरवां आ चुका है। उसके बाद भारतीय हॉकी टीम को प्रायोजित करेगा ओडिशा। भारतीय हॉकी टीम का प्रायोजक कौन है? ओडिशा है, ये हम पहले भी पढ़ चुके हैं। 2023 तक ओडिशा है और ओडिशा ने कहा है, वहाँ के सीएम ने कहा है कि हम अगले 10 वर्ष तक यानी कि 2033 तक जो है स्पॉन्सर करेंगे इंडियन हॉकी टीम को। उसके बाद प्रिंसिपल प्रिंसिपल सिंह जो है एनबीए चैंपियनशिप रोस्टर में शामिल हुए। प्रिंसिपल सिंह जो है आ, मतलब उस टीम का हिस्सा है जिन्होंने एनबीए खिताब जीता इस साल, ठीक है। सैक्रामेंटो किंग्स का पार्ट है प्रिंसिपल सिंह, जिन्हों जिसने जो है 2021 एनबीए समर लीग जीती है, ठीक है। टोक्यो पैरालंपिक के उद्घाटन समारोह में भारत के ध्वजवाहक अब बदल गए हैं। पिछली बार हमने आपको बताया था लास्ट मंथ के वीडियो में कि मरियप्पन थंगवेलु हैं, लेकिन अब आप इनका नाम चेंज कर लीजिए। इनको कोविड हो गया था और ये क्वारंटाइन कर दिए गए, इस वजह से ये जो है उद्घाटन समारोह में भाग नहीं ले पाए। तो उनकी वजह से उनकी जगह पे कौन गए थे? टेक चंद। तो ये आ सकता है एग्जाम में, क्योंकि जिन लोगों ने मरियप्पन थंगवेलु याद किया होगा उनका गलत हो जाएगा। जो सवाल गलत होने की संभावना ज़्यादा होती है वही एग्जाम में ज़्यादा आता है। तो टोक्यो ओलंप टोक्यो पैरालंपिक के उद्घाटन समारोह में कुल मिलाकर फाइनली भारत के फ्लैग बियरर कौन रहे अगर पूछें तो, तो उसका नाम हो जाएगा टेक चंद।
उसके बाद काफ़ी सारी समिट्स भी हुई हैं अगस्त मंथ में। इप्सा पर्यटन मंत्रियों की बैठक में कौन शामिल हुआ था? केंद्रीय पर्यटन मंत्री जी किशन रेड्डी, ऑब्वियसली। तभी आपको कहा था कि कम से कम कैबिनेट मिनिस्टर्स के नाम जरूर याद रखिएगा, जो कैबिनेट रीशफल हुआ है। ऐसे आपको याद रहता है कि मान लीजिए पर्यटन मंत्रियों की बैठक हुई तो ऑब्वियसली हम ऑब्वियसली हमारी तरफ से जो पर्यटन मंत्रालय देख रहे हैं या तो वो जाएंगे या तो जिन्होंने स्वतंत्र प्रभार लिया हुआ है वो जाएंगे, ठीक। तो ये गए थे श्री जी किशन रेड्डी। मध्य दक्षिण एशिया सम्मेलन, सेंट्रल साउथ एशिया कॉन्फ्रेंस ये कहाँ पर हुई थी? ताशकंद में, ठीक, उज्बेकिस्तान के ताशकंद में। भारत की तरफ से हमारे विदेश मंत्री शामिल हुए थे डॉक्टर सुब्रमण्यम जयशंकर। बस इतना याद रखना काफ़ी है। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का सस्टेनेबल डेवलपमेंट इंपैक्ट समिट जो है ये 20 से 23 सितंबर के बीच जिनेवा स्विट्जरलैंड में होगा और जो है shaping and equitable inclusive and sustainable recovery इसकी थीम होगी, ये याद रखिए, जरूरी है। भारत ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की अध्यक्षता संभाल ली है, ठीक है। और जो डेली करंट अफेयर का वीडियो आता है ओनली करंट अफेयर में, उसमें विस्तार से बताया गया है कि सदस्यता कैसे मिलती है अलग अलग राष्ट्रों को, ठीक है, कैसे समय समय पर मिलती जाती है। अगर आपको ये पता करना है कि ये सदस्यता कैसे मिलती है वो आप देख सकते हैं। हमारे लिए फिलहाल इस वीडियो में जरूरी ये है कि जो है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी यूएनएससी की बैठक की अध्यक्षता करने वाले पहले भारतीय प्रधानमंत्री बने हैं, ये इंपॉर्टेंट है। और अगस्त मंथ के लिए अध्यक्षता भारत के पास है और कई सारे इनिशिएटिव भारत ने लिए हैं जिसके बारे में हम एमसीक्यू सेक्शन में बात करेंगे। कृषि मंत्रियों की बैठक हुई है, एससीओ के कृषि मंत्रियों की बैठक हुई है और इसमें भारत की तरफ से कौन शामिल हुए थे? नरेंद्र सिंह तोमर, ठीक। और कुल कुल मिलाकर एससीओ एग्रीकल्चर मिनिस्टर्स की मीट को प्रेसाइड किसने किया? तजिकिस्तान ने। उसके बाद एससीओ डिफेंस मिनिस्टर्स की मीट हुई थी, ये तजाकिस्तान में हुई थी, दुशानबे में, ठीक है। और भारत की तरफ से कौन गए थे? राजनाथ सिंह, जो डिफेंस मिनिस्टर है इस समय। ब्रिक्स उद्योग मंत्रियों की पांचवीं बैठक हुई थी। ब्रिक्स की अध्यक्षता भारत के पास है इस वर्ष के लिए और इसमें निरंतरता, समेकन और सहमति के लिए इंट्रा ब्रिक्स सहयोग इस थीम को चुना गया था। भारत की तरफ से कौन गए थे? वाणिज्य और उद्योग मंत्री श्री पीयूष गोयल। आसियान क्षेत्रीय मंच का जो अंतर्स्तरीय सम्मेलन हुआ था इसमें डॉक्टर राजकुमार रंजन सिंह गए थे, ठीक है। ये ब्रुनई की अध्यक्षता में ये हुआ था। महिला अधिकारिता पर जी ट्वेंटी मंत्री स्तरीय सम्मेलन हुआ था। ये इटली के सेंटा मार्गरेटा लिगुर में हाइब्रिड रूप से हुआ था, यानी कि कुछ लोग वहाँ पर गए भी थे और, और कुछ लोगों ने यहाँ पर वर्चुअली ज्वाइन किया था कॉन्फ्रेंस को। तो वर्चुअली ज्वाइन किया था कॉन्फ्रेंस को स्मृति ईरानी ने, ठीक है। इसकी लोकेशन याद रखिएगा, ये आ सकता है। और ये जी ट्वेंटी की पहली बैठक थी जो विमेन एम्पावरमेंट पर केंद्रित थी। वैश्विक शिक्षा शिखर सम्मेलन, ये पिछले साल आप देखेंगे कि वैक्सीन समिट हुई थी, वैसे ही ग्लोबल एजुकेशन समिट लंदन में हुई है। तो इसमें क्या है, केन्या और यूनाइटेड किंगडम ने पाँच बिलियन यूएस डॉलर जुटाने के लिए इसका आयोजन किया था कुल मिलाकर के। जी ट्वेंटी रिसर्च मिनिस्टर्स की मीट हुई थी, ठीक है, और इसमें भारत की तरफ से कौन सम्मिलित सम्मिलित हुए थे वीडियो कॉन्फ्रेंस वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से? सुभाष सरकार, जो केंद्रीय शिक्षा राज्य मंत्री हैं सुभाष सरकार, ये G twenty research ministers meet में वर्चुअल तौर पर शामिल हुए थे। जी ट्वेंटी देशों के डिजिटल मंत्रियों की बैठक हुई थी, डिजिटल मिनिस्टर्स मीट, ये ट्राइस्ट इटली में हुई थी। हाइब्रिड तौर पर कह सकते हैं कि मतलब वहाँ पर कुछ लोग शामिल हुए और काफ़ी अधिक देशों से लोग वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग से जुड़े। तो वीडियो कॉन्फ्रेंस से ज्वाइन किया था अश्विनी वैष्णव ने इस कॉन्फ्रेंस को। शंघाई सहयोग संगठन की आठवीं न्याय मंत्रियों की बैठक और इसमें कौन शामिल हुए थे? किरण रिजिजू।
और प्रोफेसर एसपी सिंह बघेल भी शामिल हुए थे। इंडिया इंटरनेट गवर्नेंस फोरम जो है ये होगा, आ, कब से कब तक चलेगा? 20 से 22 अक्टूबर के बीच होगा, ये यहाँ पर बताया गया, ये आप याद रखिएगा। अफ्रीकी मूल के लोगों के लिए एक परमानेंट फोरम बनेगा, रेशियल डिस्क्रिमिनेशन आदि इन सबको एलिमिनेट करने के लिए, ये हम पहले भी बता चुके हैं आपको। ये एक्सटेंडेड ट्रोइका मीट हुई थी जब ये तालिबान क्राइसिस, अ, चल रही थी, लगातार घटनाक्रम चेंज हो रहा था, तो जब तक तालिबान ने कब्जा नहीं किया उसके 4 दिन पहले एक एक्सटेंडेड ट्रोइका हुई थी, उसमें इंडिया को नहीं बुलाया गया था, याद रखिएगा, ठीक है। और ये एक्सटेंडेड ट्रोइका मीट हुई कहाँ पर थी? कतर में, इसमें इंडिया को नहीं बुलाया गया था। दक्षिण एशिया के चुनाव प्रबंधन निकायों के फोरम की 11वीं बैठक हुई थी और ये जो forum of election management bodies of South Asia, इसके अध्यक्ष कौन है? इसके अध्यक्ष हैं सुशील चंद्रा, जो कि भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त भी हैं। उसके बाद रिपोर्ट्स इंडेक्स हम लोग देख लेते हैं। नई वैश्विक युवा विकास सूचकांक ये लंदन के कॉमनवेल्थ सेक्रेटरिएट के द्वारा जारी की जाता, जारी किया जाता है। इसमें भारत को 122वां स्थान मिला है वैश्विक युवा विकास सूचकांक में, और इसमें टॉप पर है सिंगापुर, फिर है स्लोवेनिया, फिर नॉर्वे। टॉप 3 याद रखना, बस इतना काफ़ी होगा आपके लिए। भारत की रैंक जरूर याद रखिएगा, ये है 122वीं। हुरून ग्लोबल के द्वारा 500 सबसे मूल्य, मूल्यवान कंपनियों की अपडेटेड लिस्ट आ गई है और विश्व की शीर्ष मूल्यवान कंपनी कौन सी है? एप्पल है, ये जरूर याद रखिएगा, फिर माइक्रोसॉफ्ट, फिर अमेजॉन। टॉप 3 याद रखना, इतना काफ़ी होगा। इन्होंने एक और सूची जारी की है कि मतलब, अ, हुरून ग्लोबल 500 के हिसाब से कि, कि, कि किस देश में टॉप कंपनी सबसे ज़्यादा है, उस हिसाब से कंपनियों को रैंकिंग दी है और सिटीज़ को भी, यानी कि यूएसए ऐसा देश है जिसमें हुरून टॉप 500 की सर्वाधिक कंपनी शामिल है और वो न्यूयॉर्क से हैं, ठीक। फिर चाइना की, फिर जापान की, फिर यूके की। भारत इसमें जो है नौवें नंबर पर आता है, ज़रूर आप देख लीजिएगा एक बार। और शहरों के मामले में भारत का एकमात्र शहर मुंबई जो है ये 10वें नंबर पर आता है इनकी शहरों और देशों की सूची में, ठीक। फॉर्च्यून ग्लोबल 2021 की सूची आ चुकी है, अभी तक हम लोग 2020 वाली पढ़ रहे थे। तो विश्व की शीर्ष 5 कंपनियां कौन सी हैं? Walmart, State Grid, Amazon dot com, चीन राष्ट्रीय पेट-, पेट्रोलियम और साइनोपेक। इसमें आप टॉप 2 याद रखेंगे, बस इतना काफ़ी होगा, ठीक। भारत की कंपनियां कौन कौन से हैं इसमें? फॉर्च्यून ग्लोबल 500 में जो भारत की कंपनियां 500 में शामिल हैं वो है रिलायंस, पिछले साल भी रिलायंस था, कुल मिलाकर एक सौ पचपन, एक सौ पचपनवें स्थान पर है पूरे विश्व में। फिर भारतीय स्टेट बैंक है, दो सौ पाँचवें स्थान पर है पूरे विश्व में। फिर इंडियन ऑयल है, फिर आपका, अ, जो है ऑयल एंड नेचुरल गैस है ओएनजीसी, फिर है आपका राजेश एक्सपोर्ट्स, फिर है टाटा मोटर्स। आप बल-, बस खाली टॉप 2 याद रखिए, बस इतना काफ़ी होगा आपके लिए। और टॉप 500 फॉर्च्यून की लिस्ट में सर्वाधिक कंपनियां किस देश की हैं? ये यूएस की हैं, 122 कंपनी 500 में से। ग्लोबल क्रिप्टो एडॉप्शन इंडेक्स यानी कि क्रिप्टो करेंसी अपनाने के मामले में कौन से देश शीर्ष पर हैं? तो क्रिप्टो करेंसी अपनाने के मामले में वियतनाम टॉप पर है, फिर जो है इंडिया सेकंड पर है, फिर अमेरिका थर्ड पर है। बस इतना याद रखना आपके लिए काफ़ी होगा। और ये डेटा कौन जारी करता है? ब्लॉकचेन डेटा प्लेटफॉर्म, ठीक।
और ध्यान रखिएगा, कुछ लोग इसमें कंफ्यूज हो रहे होंगे कि भारत में तो क्रिप्टो करेंसी को मान्यता मिली नहीं है। भारत में crypto currency as a commodity deal की जाती है, याद रखिएगा, जिन्स के तौर पर, कमोडिटी के तौर पर डील की जाती है। ये इंडेक्स खाली इस चीज़ का मेजर है कि क्रिप्टो करेंसी ट्रेडिंग कहाँ कहाँ पर सबसे ज़्यादा होती है, किसने क्या मान्यता दी है इस बारे में नहीं है। सेफ सिटीज़ इंडेक्स आया है इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट का। इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट कई सारी इंडेक्स जारी करती है सिटीज़ के बारे में, most liveable cities, most safe cities. तो सबसे सुरक्षित शहर की सूची में इन्होंने रखा है कोपेनहेगन को टॉप पर, फिर टोरंटो को, ठीक। सिंगापुर सिटी थर्ड पर है। बस टॉप थ्री याद रखिए, बस इतना काफ़ी है। उसके बाद है कि Q S best student cities ranking, Quacquarelli Symonds जो है यूनिवर्सिटीज़ को रैंकिंग देता है, इनकी नई नई रैंकिंग आई है कि स्टूडेंट फ्रेंडली सिटीज़ कौन सी हैं, ठीक है। बेस्ट सिटी फॉर स्टूडेंट कौन सा इनके हिसाब से लंदन है, फिर म्यूनिक है। भारत की तरफ से जो है टॉप हंड्रेड में कोई भी नहीं शामिल है, टॉप हंड्रेड से बाहर है भारत की सिटीज़। जैसे मुंबई को एक सौ छठवें स्थान पर रखा है स्टूडेंट बेस्ट सिटीज़ की लिस्ट में, और एक सौ दसवें पर रखा है बेंगलुरु को इस लिस्ट में।
नीति आयोग का कोई भी इंडेक्स आपको स्किप नहीं करना चाहिए। नॉर्थ ईस्टर्न रीजन की डिस्ट्रिक्ट एसडीजी इंडेक्स रिपोर्ट 2021-2022 आ चुकी है, यानी पूर्वोत्तर क्षेत्र के जिलों की एसडीजी सूचकांक रिपोर्ट। तो इसमें सिर्फ और सिर्फ मतलब पूर्वोत्तर राज्यों के जो जिले हैं उसी को रैंक दी गई है। जैसे सिक्किम का पूर्वी सिक्किम जिला जो है इसमें 103 पूर्वोत्तर जिलों की सूची में शीर्ष पर है, ठीक है। गोमती उत्तर, उत्तरी त्रिपुरा, मतलब गोमती डिस्ट्रिक्ट जो आपका नॉर्दर्न त्रिपुरा में है ये सेकंड पर है, और वेस्टर्न त्रिपुरा डिस्ट्रिक्ट जो है थर्ड पर है इसमें। बस इतना याद रखना काफ़ी है। इसमें एक सौ तीसरी रैंकिंग यानी लास्ट पर रखा गया है जो किफायर डिस्ट्रिक्ट करके है नागालैंड का, उसको, ठीक। बस इतना याद रखना काफ़ी है। 2020 में दुनिया का सबसे प्रदूषित शहर, ब्रिटिश कंपनी एक हाउस फ्रेश करके है, उसने अपनी रिपोर्ट एक बनाई है। इसमें 50 सबसे प्रदूषित शहरों की इन्होंने सूची बनाई है पूरे विश्व में। तो शिनजियांग प्रांत का जो एक चाइनीज सिटी है होतान करके, इन्होंने विश्व का सबसे प्रदूषित शहर इसको बताया है, और दूसरा इन्होंने, दूसरे पर इन्होंने रखा है इंडिया में उत्तर प्रदेश के गाजियाबाद को, ठीक। तो गाजियाबाद को रखा है, जरूर याद रखिएगा। और एक और महत्वपूर्ण चीज़ उन्होंने बताई है कि दुनिया भर के 50 सबसे प्रदूषित शहरों में सबसे ज़्यादा जो है बांग्लादेश में है, फिर चाइना में है, फिर भारत में है, फिर पाकिस्तान में है, ठीक। उसके बाद वैश्विक विनिर्माण जोखिम सूचकांक करके आया था, जिसको ग्लोबल मैन्युफैक्चरिंग रिस्क इंडेक्स बोलते हैं। भारत जो है वैश्विक विनिर्माण जोखिम सूचकांक में अमेरि-, आ, मतलब जो है अमेरिका को पीछे छोड़ते हुए विश्व का दूसरा सबसे अधिक मांग वाला विनिर्माण गंतव्य बन गया है, ठीक है। इसको बोलेंगे हम लोग आ, कि इंडिया जो है second most sought after manufacturing destination globally, top पर चाइना है, सेकंड पर इंडिया, थर्ड पर America, global manufacturing risk index में। कम से कम ये जरूर याद रखिएगा फैक्ट।
मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस में हम देखेंगे वो सभी न्यूज़ जो किसी एक तरह के सेक्शन में नहीं कैटेगराइज की जा सकती थी या फिर जो मल्टीपल सेक्शंस में कवर हो रही थी, और जो हमने सेक्शंस पढ़े हैं उससे रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कैसे पूछा जा सकता है इसको भी कवर कर लेंगे। पहला हमारा सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है, इनकरेक्ट यहाँ पर पूछा गया है। तो भारत ने नेपाल को एक ऑक्सीजन संयंत्र अभिदान किया है जो नेपाल के सुनसारी जिले में संचालित होगा, ठीक है, इंडियन डोनेट किया है अभी, सही है ये। उसके बाद है कि रिसर्चर्स जो है Aryabhatta research institute of observational sciences ARIES Nainital से उन्होंने एक सुपर ल्यूमिनस सुपरनोवा की खोज की है, ये भी सही है। इंडिया की पहली जो है इंडिजिनसली डेवलप्ड मेट्रो ट्रेन जो है उसे साल के एंड तक पुणे मेट्रो में लगाया जाएगा, ठीक है। इंडिजिनसली डेवलप्ड मेट्रो ट्रेन जो कि भारत की पहली होगी उसे पुणे मेट्रो में लगाया जाएगा। तो तीनों स्टेटमेंट यहाँ पर सही है। किसी भी एक स्टेटमेंट से आपके एग्जाम में एमसीक्यू देखने को मिल सकता है। इसी वजह से हम स्टेटमेंट वाइज कवर करते हैं, जिससे कम शब्दों में ज़्यादा चीज़ें क्लियर हो जाएँ, कवर हो जाएँ और एमसीक्यू की संख्या बढ़ाना मात्र उद्देश्य ना रहे। तो हमारा आंसर हो जाएगा यहाँ पर डी, यानी कि तीनों स्टेटमेंट सही है अपने आप में। हमारा पहला आंसर हो जाएगा डी। भारत का इसरो जो है दिसंबर 2021 तक निम्नलिखित में से किस पड़ोसी देश का उपग्रह लॉन्च करने वाला है? तो हम भूटान का उपग्रह लॉन्च करने वाले हैं, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही है। निम्नलिखित में से किन दो देशों के द्वारा अक्टूबर माह में संयुक्त रूप से चौथा वार्षिक इंडो पैसिफिक बिजनेस फोरम की मेजबानी की जाएगी संयुक्त रूप से? तो भारत और अमेरिका करने वाले संयुक्त रूप से इंडो पैसिफिक बिजनेस फोरम की मेजबानी, ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद अगला सवाल है कि भारत को पोस्टल ऑपरेशंस काउंसिल के लिए कितने मत-, मतों से जो है विजयी चुना गया है? तो पोस्टल ऑपरेशंस काउंसिल का हेड इंडिया बना है और इंडिया को 106 वोट मिले थे यहाँ पर, ऑप्शन नंबर डी 106। अगला हमारा सवाल, पहला स्टेटमेंट है एक नेशनल मैरीटाइम हेरिटेज कॉम्प्लेक्स जो है इसको एक इंटरनेशनल टूरिस्ट डेस्टिनेशन के रूप में डेवलप किया जाएगा जो कि लोथल में गुजरात में स्थित है, तो सही है ये। उसके बाद यहाँ पर दिया हुआ है कि इसरो का जियो सिंक्रोनस सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल यानी कि G S L V F ten E O S zero three mission या फिर जिसको जी सैट वन मिशन बोला जा रहा है, ये जो है अनसक्सेसफुल रहा है। इसरो ने अपनी वेबसाइट पर लिखा है कि जैसा मतलब चाहिए था वैसा नहीं हो पाया, इसको अनसक्सेसफुल लिखा गया है। तो अभी जैसे पूछ सकते हैं पेपर में कि इसरो का निम्नलिखित में से कौन सा जो है मिशन अनसक्सेसफुल रहा है या फिर टारगेट अचीव करने से रह गया है, तो उसका आंसर हो जाएगा आपका जी सैट वन। उसके बाद है कि इंडिया का जो क्लीनेस्ट सिटी है इंदौर लगातार चार साल से, ये भारत का पहला वाटर प्लस सिटी बन गया है स्वच्छ सर्वेक्षण 2021 के तहत, तो ये भी सही है। हमारा आंसर हो जाएगा इसमें डी, कोई भी इनकरेक्ट नहीं है, सारे स्टेटमेंट करेक्ट हैं, इसमें इनकरेक्ट पूछा था। उसके बाद है कि 19 वर्षीय सहरोज कासिफ दुनिया के सबसे कम उम्र में के टू के पर्वत शिखर पर पहुंचने वाले पर्वतारोही बन गए। ये कहाँ से है? तो ये है आपका पाकिस्तान से, ऑप्शन नंबर सी। ये हम सेक्शनल करंट अफेयर में देख चुके हैं, एग्रीमेंट वाले सेक्शन में सीबीएसई और इंटेल ने समझौता किया है। ए आई फॉर ऑल इनिशिएटिव है कुल मिलाकर ए आई के बारे में बुनियादी समझ डेवलप करना है भारतीयों के बीच, ये उद्देश्य है। तो दोनों ही स्टेटमेंट यहाँ पर करेक्ट है। हमारा आंसर हो जाएगा यहाँ पर both one and two correct, C. उसके बाद केंद्र सरकार ने उड़ान योजना के तहत कितने नए विमान यातायात मार्ग, मार्गों को मंजूर किया है? तो अभी हाल में मंजूर किए गए हैं 780 आपके new air traffic routes, option number B. इनमें से किस राज्य सरकार ने सूचना प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में उल्लेखनीय कार्य करने वाले राज्य के संस्थानों को राजीव गांधी पुरस्कार देने का निर्णय लिया है? तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा आपका महाराष्ट्र, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, मलेशिया द्वारा हेपेटाइटिस सी के लिए दुनिया की पहली सस्ती और प्रभावी दवा, प्रभावी मेडिसिन रविदासवीर पंजीकृत की गई है। इसरो ने प्राकृतिक आपदाओं की निगरानी के लिए एक उपग्रह लॉन्च करने की घोषणा की है, सही है। उसके बाद जो किंग चिली है नागालैंड में जो प्रोड्यूस की जाती है, इसको लंदन भेजा गया है। तो हमारा सही आंसर हो जाएगा डी। इसमें इनकरेक्ट पूछा है जबकि तीनों स्टेटमेंट एकदम करेक्ट हैं। ट्राइफेड द्वारा वृक्ष बंधन कहाँ पर किया गया था, ये हमने आपको बताया स्कीम वाले सेक्शन में। ये कहाँ पर किया गया था? महाराष्ट्र के औरंगाबाद में, ऑप्शन नंबर सी। फिलीपींस के राष्ट्रपति रोड्रिगो दुर्तेते ने किस देश के सैनिकों के साथ व्यापक सैन्य अभ्यास के समझौते को जो है पूरी तरीके से बहाल कर दिया है? तो अमेरिका के साथ अपने इन्होंने पूरे टर्म्स जो है फिर से वैसे कर लिए हैं, ठीक है।
कृषि कर्ण परियोजना कहाँ पर लागू की जा रही है? तो ये केरल के तिरुवनंतपुरम में लागू की जा रही है, ऑप्शन नंबर ए। पंद्रह अगस्त के दिन काफ़ी सारे रिजोल्यूशंस लिए गए थे एनर्जी से रिलेटेड, जैसे भारतीय रेलवे 2030 तक नेट जीरो कार्बन उत्सर्जक देश बनने वाला है, इन्होंने इस ऐसा करने का लक्ष्य रखा है, ठीक है। पंद्रह अगस्त 2021 को नरेंद्र मोदी जी ने नेशनल हाइड्रोजन मिशन लॉन्च किया और टारगेट रखा है कि दो तक, यानी जब आज़ादी का सवा वर्ष हम लोग मना रहे होंगे, तो पूरी तरीके से भारत जो है energy energy dependent self reliant या फिर ऊर्जा पर आत्मनिर्भर होगा, ये उन्होंने कहा था। तो इसका आंसर हो जाएगा डी, सारे के सारे स्टेटमेंट सही है। निम्नलिखित में से किसने गिर, कंकरेज, साहिवाल, ओंगोल आदि देशी पशुओं की नस्लों की शुद्ध किस्मों को संरक्षण प्रदान करने के लिए भारत का पहला एकल न्यूक्लियोटाइड बहुरूपता आधारित चिप जो है इंडी गऊ का शुभारंभ किया? इस चिप का नाम पूछ सकते हैं अलग से, मैंने इस तरीके से क्वेश्चन फ्रेम किया, आपसे एग्जाम में आ सकता है कि जो ये ब्रीड कंजर्वेशन की जो जीनोमिक चिप है इसका क्या नाम है, तो इसका नाम इंडी गऊ है और इसको लॉन्च किया था जितेंद्र सिंह ने। ऑप्शन ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही है। और आप ये याद रखिएगा जरूर कि मतलब ये जो स्पीशी हैं ये कहाँ कहाँ पर पाई जाती हैं, क्योंकि ये भी आपका जीएस का पार्ट है ज्योग्राफी सेक्शन में। लाइव स्टॉक में कंकरेज, साहिवाल, ओंगोल और गिर ये कहाँ कहाँ पर किस स्टेट में पाई जाती हैं, आप हमको कमेंट करके बताइए। इकतीस जुलाई को सामाजिक अधिकारिता शिविर कहाँ पर लगाया गया था? देखिए सामाजिक अधिकारिता शिविर जो है ये आपका दो लगे थे जुलाई मंथ में, ठीक। एक लगा था छिंदवाड़ा मध्य प्रदेश में और एक लगा था आपका गया डिस्ट्रिक्ट बिहार में, तो दोनों का नाम आप याद रखिएगा। तो एमपीपीसीएस वाले जरूर छिंदवाड़ा का नाम ध्यान रखिए और गया में लगा था ये बीपीएससी वाले जरूर याद रखिए। इसरो और नासा का जो संयुक्त मिशन है जिसको निसार बोला जा रहा है, इसको कब लॉन्च किया जाएगा? 2023 में, ठीक है। निसार का फुल फॉर्म क्या है? निसार का फुल फॉर्म है NASA ISRO synthetic aperture radar, इसको भी याद रखिएगा आप। NASA ISRO synthetic aperture radar, क्योंकि इसमें पूछ सकते हैं कि बताइए जो निसार है उसमें आर का क्या मीनिंग है। अभी हाल ही में स्ट्रेटजिक पेट्रोलियम रिजर्व बढ़ाने के उद्देश्य से सरकार ने अभी कहा है कि दो और स्ट्रेटजिक अंडरग्राउंड स्टोरेज फैसिलिटीज जो है चांदी खोल और पादुर में जो है स्टैब्लिश की जाएंगी, जिनकी कैपेसिटी होगी 6.5 एमएमटी, ठीक। हमको ये बताना है इस क्वेश्चन में कि ये जो चांदी खोल और पादुर में जो ये स्टैब्लिश किए जाएंगे फैसिलिटी, ये किस स्टेट में है, आपको बताना है। तो चांदी खोल आपका है ओडिशा में और पादुर है आपका कर्नाटक में, ऑप्शन नंबर ए। और हाल फिलहाल में इंडिया की जो ये आपकी स्ट्रेटजिक पेट्रोलियम रिजर्व है, ये कहाँ कहाँ पर है फैसिलिटीज़? तीन लोकेशन पर है, याद रखिएगा। एक विशाखापट्टनम में आंध्र प्रदेश में है, एक मैंगलोर में है और एक पादुर में है। तो चांदी खोल में खुलेगा एडिशनल। जी ट्वेंटी संस्कृति मंत्रियों की बैठक के बारे में कौन सा कथन आपका सही है? इटली ने प्रिसाइड किया था इसमें, सही है। रोम के इटली में आयोजित हुई, ये भी सही है। और भारत की भारत की संस्कृति राज्य मंत्री मीनाक्षी लेखी ने भारत सरकार की ओर से इसमें भाग लिया, सही है। आंसर हो जाएगा इसमें डी, ठीक है, all of the above correct. E rupee के बारे में बताना है, ई रूपी को किसने लॉन्च किया दो अगस्त को, जो कि एक S M S string based या क्यू आर बेस्ड है, जिसमें जो है इंटरनेट कनेक्शन की जरूरत नहीं पड़ेगी और लोग जो है एस एम एस स्ट्रिंग के माध्यम से पैसा रिसीव कर सकते हैं। इसको जारी किया है नरेंद्र मोदी जी ने, ऑप्शन नंबर ए, और इसको डेवलप किया है national payment corporation of India ने अपने यूपीआई प्लेटफॉर्म पर।
सिंगल यूज़ पर प्लास्टिक पर बैन लगने की बात कही गई थी 15 अगस्त 2021 को, और जो है प्लास्टिक अपशिष्ट प्रबंधन संशोधन नियम 2021 को अधिसूचित किया गया है। सिंगल यूज़ प्लास्टिक को पूरी तरीके से जो है इसमें वहाँ पर बैन किया जाएगा जहाँ पर इसकी उपयोगिता कम है और पॉल्यूशन का पोटेंशियल ज़्यादा है, ये कहा गया है। मान लीजिए कोई ऐसी चीज़ है जिसको रैप करना ज़रूरी है सिंगल यूज़ प्लास्टिक से तो उस पर नहीं बैन है, ठीक। मान लीजिए कोई मशीनरी है, कोई जो है ऐसे गुड्स हैं, कोई ऐसी मशीनरी प्रोडक्ट है जिसको बिल्कुल रैप होकर ही आना होगा, कोई एक्सपोर्टेड आइटम है जो अगर सिंगल यूज़ प्लास्टिक के लपेटने के बिना ख़राब हो सकता है तो उसको छोड़कर हर जगह से सिंगल यूज़ प्लास्टिक को बैन किया जाएगा। मैन्युफैक्चर, इंपोर्ट, स्टॉकिंग, डिस्ट्रीब्यूशन सब कुछ बैन कर दिया जाएगा। कब से? एक, एक जुलाई 2022 से। तो सारे स्टेटमेंट यहाँ पर सही है, ऑल ऑफ द अबव. हाल ही में यूरोपियन यूनियन ने सामान्य डेटा संरक्षण विनिमय के उल्लंघन में व्यक्तिगत डेटा को संसाधित करने के लिए अमेजॉन पर कितने मिलियन यूरो का जुर्माना लगाया है? बेसिकली इंपॉर्टेंट ये है कि किस पर लगाया है, तो अमेजॉन पर यूरोपियन यूनियन ने लगाया था यहाँ पर, और बाकी कितने का लगाया ये आप हमको कमेंट करके बताइए। ये एग्जाम में आ सकता है। हाल ही में कौन सा शहर 18 वर्ष के उम्र के सभी लोगों का कोविड नाइन्टीन के खिलाफ जो है 100% टीकाकरण पूरा करने वाला पहला भारतीय नगर बना है? तो ये हुआ है भुवनेश्वर, ओडिशा से, ऑप्शन नंबर ए। लक्षद्वीप में वाटर विला बनाए जाएंगे मालदीव की तर्ज पर, ठीक है। ये तीन प्रीमियम वाटर विला बनाए जाएंगे टूरिज्म को प्रमोट करने के उद्देश्य से, और लक्षद्वीप के मिनिकॉय, कडमट और सुहेली द्वीपों पर ये तीन वाटर विला बनाए जाएंगे। 800 करोड़ रुपए का इसमें करीब कॉस्ट आएगा। सभी स्टेटमेंट सही है, आंसर हो जाएगा इसमें D, all of the above. हाल ही में किस राज्य सरकार ने 8000 करोड़ रुपए की एक महत्वाकांक्षी तटीय राजमार्ग परियोजना को मंजूरी दी है जो ओडिशा के टांगी से पश्चिम बंगाल के दीघा से जोड़ेगी? ठीक है, ओडिशा के टांगी को पश्चिम बंगाल से दीघा से जोड़ने वाली तटीय राजमार्ग परियोजना को किसने अप्रूव किया है? तो ओडिशा ने किया, सिंपली, ऑप्शन नंबर ए। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? अदानी समूह ने जो है मुंबई हवाई अड्डे का अधिग्रहण हाल, हाल ही में किया है, ठीक है। उसके बाद नीति आयोग ने सरकारी स्वामित्व वाली बीमा company United India, United India Insurance company के निजीकरण की सिफारिश की थी बहुत पहले, और इसका निजीकरण अप्रूव कर दिया गवर्नमेंट ने अभी रिसेंट में। तो दोनों स्टेटमेंट हो गए सही। और सेंटर ने अभी 2400 करोड़ रुपए अभी उत्तर प्रदेश को प्रोक्योर किए हैं, जिससे जल जीवन मिशन कार्यक्रम जो है स्टेट में इंप्लीमेंट किया जा सके, इसका तो एक्सेलरेट किया जा सके जल जीवन मिशन का इंप्लीमेंटेशन उत्तर प्रदेश में। इस वजह से 2400 करोड़ रुपए जारी किए गए हैं, जो कि अभी तक किसी भी स्टेट को इस योजना के लिए जारी किए गए अमाउंट में सबसे ज़्यादा है। तो हमारा आंसर हो जाएगा इसमें D, all of the above. अब हमको ये कमेंट करके बताइए कि जल जीवन मिशन का उद्देश्य है टैप वाटर, मतलब सेफ ड्रिंकिंग वाटर जो है टैप से सप्लाई करना सभी जगह पर, तो ये कब तक लक्ष्य रखा गया है? 2024, 2025, 2026 या 2027? ये आप हमको कमेंट करके बताइए। और कौन सा ऐसा राज्य है भारत का जो जल जीवन मिशन के टारगेट को पूरा कर चुका है, पहला राज्य है जिसने टारगेट को पूरा किया है, और लेटेस्ट कौन सा ये भी बताइए। ये कुछ न्यूज़ bpsc एग्जाम पूछ लेता है कभी कभी, पॉलिटी से रिलेटेड छोटे छोटे अपडेट्स भी, ज़्यादा कोई ऐसा ज़रूरी नहीं है अदर एग्जाम्स के लिए, लेकिन bpsc पूछ सकता है कि किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश सरकार ने विधायकों के वेतन में छाछठ परसेंट बढ़ोतरी के प्रस्ताव को मंजूरी दी है, तो न्यू दिल्ली में। आंसर हो जाएगा इसमें सी। हाल ही में अगस्त माह के लिए संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की अध्यक्षता किससे मिली है? तो ये भारत को मिली है, ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही है।
बंदरगाह, नौवहन और जलमार्ग मंत्रालय ने भारत के कराईकल बंदरगाह और किस देश के कांके संथुराई बंदरगाह के बीच एक फेरी सर्विस नौका सेवा शुरू करने के लिए एक व्यापक योजना तैयार करने के लिए एक समिति का सृजन किया है। तो मतलब ये आपको कुल मिलाकर बताना है कि कांके संथुराई पोर्ट किस कंट्री का है जिससे आपको कांके संथुराई को फेरी सर्विस से जोड़ना है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, श्रीलंका में है ये पोर्ट, ऑप्शन नंबर बी। केंद्रीय सड़क परिवहन राज्य मंत्री मतलब राजमार्ग मंत्री श्री नितिन गडकरी ने ट्विटर मैसेज के माध्यम से कुथिरन सुरंग के एक एंड को खोलने के निर्देश दिए थे। ये सुरंग जो है किस राज्य की पहली सड़क सुरंग है? तो ये केरल की सुरंग है, केरल की पहली रोड टनल है कुथिरन सुरंग। और इससे क्या होगा कि तमिलनाडु और कर्नाटक से जो कम्युनिकेशन है उसमें काफ़ी सुधार होगा और जानवरों को बिना खतरे में डाले उत्तर दक्षिण गलियारे के महत्वपूर्ण बंदरगाहों और कस्बों से संपर्क में सुधार होगा। ठीक है, तो हमारा आंसर हो जाएगा इसमें ऑप्शन नंबर सी। इसमें पहला स्टेटमेंट है, नीति आयोग और वर्ल्ड रिसोर्स इंस्टीट्यूट डब्ल्यूआरआई ने भारत के साथ, मतलब भारत के नीति आयोग के साथ मिलकर डब्ल्यूआरआई ने संयुक्त रूप से भारत में फोरम फॉर डीकार्बनाइजिंग ट्रांसपोर्ट का फोरम लॉन्च किया है। ठीक है, तो ये सही है। उसके बाद यूएस बेस्ड ओहमियम इंटरनेशनल ने इंडिया का पहला जो है green hydrogen electrolyser manufacturing facility को बेंगलुरु कर्नाटका में अभी जो है कमीशन किया है। तो ये भी सही है। इंडिया फर्स्ट बहुत ज़रूरी है किसी भी मंथ के करंट अफेयर में। तो ये क्या है, India first green hydrogen electrolyser manufacturing facility, ये कहाँ पर लगी है? बेंगलुरु कर्नाटक में। अभी हाल में मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन ने जो अनमैंड एयरक्राफ्ट सिस्टम रूल्स थे 2021 में जो आए थे उसको रिप्लेस करके अब लिबरलाइज्ड ड्रोन रूल्स 2021 जारी कर दिए हैं। ठीक है, हमारा आंसर हो जाएगा इसमें ऑप्शन नंबर डी, सभी स्टेटमेंट करेक्ट हैं। ये एमसीक्यू में पहला वाला काफ़ी महत्वपूर्ण है, अगर एग्रीकल्चर सर्विसेज से रिलेटेड कोई भी एग्जाम आप देने जा रहे हैं। नवीनतम आंकड़ों के अनुसार भारत के चीनी निर्यात के प्रमुख गंतव्यों में सबसे टॉप पर है इंडोनेशिया, फिर है अफगानिस्तान। ठीक, उसके बाद यहाँ पर आपको देखना है सेकंड में कि केंद्र सरकार ने नई चीनी मिलों की स्थापना को बढ़ावा देने के लिए चीनी उद्योग को लाइसेंस मुक्त कर दिया है। ठीक है, तो दोनों स्टेटमेंट सही हो गए। उसके बाद है कि म्यांमार की सेना ने देश की चुनी हुई सरकार को सत्ता से छीनने के बाद आपातकाल को दो साल के लिए और बढ़ा दिया है और जो सेनाध्यक्ष थे जिन्होंने कब्जा जमाया था, तख्ता पलट किया था, उस खुद को प्रधानमंत्री उन्होंने घोषित कर दिया, ये हम देख चुके हैं। तो हमारा आंसर हो जाएगा इसमें D, all of the above correct. संयुक्त राज्य अमेरिका ने देश को बयासी मिलियन अमेरिकी डॉलर मूल्य के हारपून संयुक्त कॉमन टेस्ट सेट की बिक्री को मंजूरी दी है। हारपून बेसिकली क्या है? ये पोत रोधी मिसाइल है। ठीक है, तो ये जो है भारत खरीदने वाला है यूएस से। अगले सवाल में भी तीन स्टेटमेंट है। भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान यानी आईआईटी मद्रास ने वर्चुअल रियलिटी के लिए देश का पहला कंसोर्टियम लॉन्च किया है। ये भी देश का पहला यानी इंडिया फर्स्ट में महत्वपूर्ण स्टेटमेंट सही है ये। उसके बाद है कि हाल ही में शैक्षणिक वर्ष 2020-2021 के लिए चितकारा विश्वविद्यालय पटियाला को जिला ग्रीन चैंपियन के रूप में मान्यता दी गई है, ये भी सही है। उसके बाद उत्तरी सिक्किम के कोंगरा ला में भारतीय सेना और चीन की पीपल्स लिबरेशन आर्मी के बीच एक हॉटलाइन स्थापित की गई है, ये भी सही है। आंसर हो जाएगा इसमें D, all of the above correct. तीस जुलाई 2021 को राष्ट्रीय रोग नियंत्रण केंद्र के 112वें वार्षिक समारोह की अध्यक्षता किसने की?
तो ये की मनसुख मंडाविया ने, ऑप्शन नंबर बी। 2022 में डेफ एक्सपो कहाँ पर लगेगा? 2022 में डेफ एक्सपो लगेगा आपका गांधीनगर में, ऑप्शन नंबर ए। भूकंप पूर्व चेतावनी मोबाइल ऐप जो भी उत्तराखंड ने लॉन्च किया उसके बारे में बताना है। भारत का पहला राज्य बन गया उत्तरा, उत्तराखंड जिसने अर्थक्वेक अलर्ट ऐप नाम से, मतलब अर्थक्वेक अलर्ट करने के लिए एक ऐप उत्तराखंड अर्थक्वेक अलर्ट जो है जारी किया है। तो हमारा आंसर हो जाएगा इसमें डी। सारे कथन सही हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंट बस यही है कि उत्तराखंड फर्स्ट स्टेट है पूरे भारत का जिसने अर्थक्वेक अलर्ट ऐप लॉन्च किया है। तो इसका आंसर हो जाएगा डी। तीनों स्टेटमेंट सही हैं। नरेंद्र मोदी जी ने रेड फोर्ट में स्पेशल गेस्ट के रूप में इंडिपेंडेंस डे 2021 में किसे आमंत्रित किया था? ये आमंत्रित किया था इंडियन ओलंपिक कॉन्टिजेंट को, भारतीय ओलंपिक दल को, ऑप्शन नंबर सी। ये फैक्ट अपडेट करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि बुक्स में अभी अपडेट नहीं हुआ है। बुक्स में खारदुंगला को ही हाईएस्ट मोटरेबल पास बताया जा रहा है भारत का। तो हाल ही में बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन ने लद्दाख में, ईस्टर्न लद्दाख में 19,300 फीट की ऊंचाई पर उमलिंगला दर्रे पर दुनिया की सबसे ऊंची ऊंचाई पर स्थित सड़क का कार्य पूरा कर लिया है। तो ये एकदम सही है, एग्जाम में आने लायक बिल्कुल स्टेटमेंट है ये। उमलिंगला पास जो है ये हाईएस्ट मोटरेबल पास बन गया इंडिया का और वर्ल्ड का, ये भी सही है। इसी के चलते खारदुंगला जो कि अब तक हाईएस्ट माना जाता था, अब ये सेकंड हाईएस्ट मोटरेबल पास बन गया है इंडिया का। तो ये तीनों स्टेटमेंट सही है, आंसर हो जाएगा डी, कोई भी गलत नहीं है। उसके बाद ये बिहार जीके से रिलेटेड है, बीपीएससी में आने के ज़्यादा चांसेस हैं, हालांकि नेशनल करंट अफेयर के रूप में भी कम इंपॉर्टेंट नहीं है ये। प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार प्रोफेसर के विजय राघवन ने एक विकेंद्रीकृत जैव चिकित्सीय अपशिष्ट भस्मक का वर्चुअल रूप से उद्घाटन किया। थोड़ा सा मतलब इसमें टेक्निकल है, इसको इंग्लिश में पढ़ लेते हैं कि डिसेंट्रलाइज्ड बायोमेडिकल वेस्ट इंसिनरेटर, ये कहाँ पर लॉन्च किया है? लॉन्च किया गया है बक्सर बिहार में, ऑप्शन नंबर ए। बक्सर नगर निगम मतलब बक्सर नगर पालिका बिहार में ये लगाया गया है, option number A.
Jawaharlal Nehru centre for advanced scientific research Bengaluru के नवाचार और विकास केंद्र की आधारशिला किसने रखी है? तो इसका उद्घाटन किया था वाइस प्रेसिडेंट जी ने, ऑप्शन नंबर सी। हाल ही में जो हमारा सबसे बड़ा खेल पुरस्कार हुआ करता था राजीव गांधी खेल रत्न, इसका नाम बदल करके मेजर ध्यानचंद खेल रत्न अवार्ड कर दिया गया है छः अगस्त को। थाईलैंड ने समुद्री राष्ट्रीय उद्यानों में कोरल को नुकसान पहुंचाने वाली रसायन युक्त सनस्क्रीन को बैन कर दिया है। कोई भी टूरिस्ट अब वहां पर सनस्क्रीन लगा करके नहीं जाएगा। ठीक। बांग्लादेश आपदा रोधी अवसंरचना गठबंधन, जिसको सी डी आर आई बोलते हैं, इसमें शामिल होने वाला नवीनतम देश बन गया है। सही है, तीनों स्टेटमेंट यहाँ पर सही है, आंसर हो जाएगा इसमें डी। भारत ने किस देश के साथ ब्रह्मपुत्र और सतलज नदियों पर एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं जो पाँच वर्ष तक लागू रहेगा? ये किया है चाइना के साथ, ऑप्शन नंबर ए। अभी टोक्यो ओलंपिक में जो हमारे भारत के स्पोर्ट्स पर्सन जिन्होंने पदक जीता है, सात कुल मिलाकर हमारे पास मेडल आए हैं, उनमें से इंपॉर्टेंट वाले यहाँ पर दिए गए हैं। इसमें छः दे दिए गए हैं, सेवन्थ में आप इंडियन हॉकी टीम रख लीजिए, उस उन, उन लोगों ने ब्रॉन्ज जीता है। तो इसमें सारे सही मेल खाते हैं, आपको बस इसको ऐसे ही याद रखना है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर सही है।
नासा के एन ई ए स्काउट के बारे में बताना है। इसने सारे नेसेसरी टेस्ट कंप्लीट कर लिए हैं और इसको लॉन्च किया जाएगा नवंबर 2021 तक। यहाँ पर 2023 लिखा हुआ है तो ये स्टेटमेंट गलत हो जाएगा। नवंबर 2023 21 तक लॉन्च की जाने की बात कही गई है। मेन पर्पस है इसका डेटा कलेक्ट करना नियर अर्थ एस्ट्रॉइड से, और ये यूएस का फर्स्ट इंटर प्लेनेटरी मिशन होगा जो सोलर सेल प्रोपल्शन टेक्निक को यूज़ करने वाला है। तो बाकी सारे स्टेटमेंट सही है, वन थ्री फोर, सेकंड वाला इनकरेक्ट है, हमारा आंसर हो जाएगा बी, केवल दो। पीएम दक्ष पोर्टल और पीएम दक्ष मोबाइल ऐप जो है किसने लॉन्च किया है आपको बताना है। पीएम दक्ष पोर्टल मोबाइल ऐप को सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय द्वारा ई गवर्नेंस द्वारा ई गवर्नेंस डिवीजन के सहयोग से विकसित किया गया है। इसका कुल मिलाकर उद्देश्य क्या है? स्किल डेवलपमेंट तो है, लेकिन किसका स्किल डेवलपमेंट? एससी कम्युनिटीज से आने वाले लोगों का और विशेषकर सफाई कर्मचारी, सफाई कर्मचारियों का, सफाई कर्मियों का। तो इसका आंसर आप लोग बताइए कमेंट करके, इसको किसने लॉन्च किया है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? हाल ही में लद्दाख प्रशासन ने इनर लाइन परमिट की रिक्वायरमेंट को समाप्त कर दिया है, सही है। उसके बाद है टाटा पावर जो है सो लद्दाख में भारत का पहला लार्ज स्केल बैटरी स्टोरेज संयंत्र और 50 मेगावाट आवर की क्षमता वाला एक ऊर्जा संयंत्र स्थापित करेगा, ये अनाउंस किया गया था। दोनों स्टेटमेंट सही। टोक्यो ने जो है फ्लेम ऑफ होप जो है हैंड ओवर कर दिया पेरिस को, क्योंकि अगले ओलंपिक जो है होने वाले हैं कहाँ पर, सही समझा आपने, तो यहाँ पर आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी सही है। दिल्ली के रोहिणी में जानवरों के डीएनए नमूनों की जांच हेतु एक नया केंद्र जो है अभी खोला गया है। उसके बाद जम्मू कश्मीर के कठुआ जिले में रणजीत सागर बांध में पायलट और सह पायलट के साथ एक हेलीकॉप्टर दुर्घटनाग्रस्त हो गया था। सुशील कुमार के बाद बजरंग पुनिया ओलंपिक और विश्व चैंपियनशिप दोनों में पदक जीतने वाले पहले भारतीय रेसलर बने हैं, ठीक है। तो ये बजरंग पुनिया ने क्या जीता था? बजरंग पुनिया ने ब्रॉन्ज जीता था, रवि दहिया ने सिल्वर जीता था। दोनों में कंफ्यूज मत करिएगा। आंसर हो जाएगा D, all of the above correct. अभी ड्रैगन फ्रूट जो है जो गुजरात, गुजरात में होता है, अभी उसका नाम कुछ महीने पहले बदल करके कमलम कर दिया गया था। तो आपको ये बताना है कि किन दो देशों को निर्यात किया गया है। इसका आंसर आप कमेंट करके बताइए। कमलम जो है ये किस देश को निर्यात किया गया है? टोक्यो ओलंपिक 2020 जो 2021 में आयोजित किया गया है, इसमें भारतीय पुरुष हॉकी टीम ने किस देश को 5-4 से हराकर कांस्य जीता था? तो ये हराया था जर्मनी को। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही है। 3 अगस्त 2021 को सुप्रीम कोर्ट की एक बेंच ने अभी कहा है कि राज्य द्वारा मौत की सज़ा पाए जाने वाले कैदियों को कम से कम 15 साल की जेल काटने की जो अनिवार्य सज़ा होती है उसकी उसको पूरी ना होने की अवधि में भी राज्यपाल जो है एक सौ इकसठ नंबर अनुच्छेद में प्रदत्त शक्तियों का प्रयोग करके जो है रिस्पाइट दे सकता है। तो इसका आंसर हो जाएगा गवर्नर ऑफ द स्टेट. आप हमको ये कमेंट करके बताइए कि कौन सा सेक्शन है आपका क्रिमिनल प्रोसीजर कोड का जो ये कहता है कि मतलब ये जिसको फांसी हुई हो उसको अगर रिस्पाइट चाहिए यानी कि क्षमादान चाहिए तो कम से कम चौदह वर्ष की जेल काटनी होगी। तो जो जो ये सेक्शन था उसका नाम कमेंट करके बताइए। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि भारतीय दंड विधान का जो ये सेक्शन है इसको ओवरराइड कर सकता है अनुच्छेद एक सौ इकसठ में प्रदत्त शक्तियों का प्रयोग करके राज्य का राज्यपाल, और चौदह वर्ष पूरा होने से पहले ही, मतलब ये सजा का चौदह वर्ष पूरा होने से पहले ही किसी फांसी की सजा, सजा पाए व्यक्ति की सजा को माफ़ कर सकता है। तो ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही है।
बहुत डीप में अगर पूछेंगे तो ये पूछ सकते हैं कि ये जो बेंच थी इसमें जज कौन कौन थे, तो, तो जज थे आपके हेमंत गुप्ता और ए एस बोपन्ना, जिन्होंने ये रूल दिया। धरती बनर्जी के अपॉइंटमेंट के बारे में स्टेटमेंट है, ये हम देख चुके हैं। जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया में पहली बार जो है एक विमेन डायरेक्टर बनी है। उसके बाद Indian Institute of Space Science and Technology ने अभी एमओयू किया है यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्नोलॉजी नीदरलैंड के साथ, Delft University of Technology Netherland के साथ जो है यहाँ पर समझौता किया है। तो दोनों स्टेटमेंट सही है, आंसर हो जाएगा यहाँ पर one and two both correct. वाहन स्क्रैप नीति यहाँ पर चर्चा में है। 20 साल से पुराने निजी वाहनों को और 15 साल से अधिक पुराने वाणिज्यिक वाहनों को सरकार द्वारा पंजीकृत ऑटोमेटेड फिटनेस सेंटर में से टेस्ट पास करना होगा, अदरवाइज जो है उनका री रजिस्ट्रेशन नहीं हो सकेगा। और रजिस्ट्रेशन में मतलब ये ऑटोमेटेड टेस्ट में अगर पास भी हो गए तो दोबारा आरसी बनवाने के लिए बहुत ज़्यादा शुल्क देना पड़ेगा। कुल मिलाकर सरकार चाहती है कि वाहनों को स्क्रैप किया जाए, जो 40-40 साल पुराने वाहन जो चल रहे हैं उनको बंद किया जा सके। ठीक है, तो वेहिकुलर पॉपुलेशन को मॉडर्नाइज करना लक्ष्य है इसका, जैसा कि बताया गया है, और बाकी सारे स्टेटमेंट इसके बारे में सही है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी सही होगा, क्योंकि इसमें सही वाला पूछा है, तीनों स्टेटमेंट करेक्ट है। पहले भारतीय प्रधानमंत्री कौन है जिन्होंने ओपन डिबेट को प्रिसाइड किया है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में? तो ये पहले हैं PM Narendra Modi, option number C. Marburg disease का पहला मामला कहाँ पर देखा गया है? ये देखा गया है वेस्टर्न अफ्रीका के गिनी में। और 8 जनवरी 2021 को लागू हो चुके संशोधनों के बाद अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन फ्रेमवर्क समझौते पर हस्ताक्षर करने वाला जर्मनी पांचवां देश बना है। तो इसका आंसर हो जाएगा सी, दोनों स्टेटमेंट सही है। एक बार फिर से, नीरज चोपड़ा पहले एथलीट बन गए हैं जिन्होंने इंडिविजुअल गोल्ड जीता जेवलिन थ्रो में, और सेकंड एथलीट बन गए हैं ओवरऑल अदर डिसिप्लिन्स को मिलाकर के जिन्होंने स्वर्ण पदक जीता है। इससे पहले अभिनव बिंद्रा ने जीता था। आपको बताना है कि उन्होंने कहाँ जीता था। तो उन्होंने बीजिंग ओलंपिक 2012 में जो हुआ था उसमें शूटिंग में स्वर्ण पदक जीता था, ऑप्शन नंबर बी। भारत ने किस देश के साथ मौसम के पूर्वानुमान में सुधार के लिए मानसून डेटा विश्लेषण और सहयोग समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? ये इंडिया ने किया है अमेरिका के साथ, ऑप्शन नंबर बी। असम में उज्जवल आभान नाम से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू ओएनजीसी के समर्थन से चलने वाला हैंडलूम प्रोजेक्ट जो है इसको लॉन्च किया गया है। तो इसको लॉन्च किया है श्री रामेश्वर तेली ने, ऑप्शन नंबर बी, उज्जवल आवाहन। ये पूछ सकते हैं कहाँ पर ये चला था प्रोग्राम हैंडलूम प्रोजेक्ट, ये असम में चला था। उज्ज्वला योजना का जो सेकंड पार्ट आ रहा है, सेकंड फेज आ रहा है, इसको कहाँ से लॉन्च किया गया है मोदी जी द्वारा? इसको लॉन्च किया गया है महोबा में, महोबा उत्तर प्रदेश से, option number B. Chandrayaan two ने अभी जो है चंद्रयान टू के ऑर्बिटर ने चंद्रमा की सतह पर पानी के मॉलिक्यूल्स का पता लगाया है। पाकिस्तान ने परमाणु सक्षम सतह से सतह पर मार करने वाली उनकी जो मिसाइल गजनवी उसका परीक्षण किया है। उसके बाद जो ये fit India freedom run 2.0 है, ये 75 लोकेशंस तक चलेगा भारत में, और इसको हरी झंडी दिखाई है यूनियन मिनिस्टर अनुराग सिंह ठाकुर ने। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी, सभी स्टेटमेंट करेक्ट है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस देश ने तिब्बत की राजधानी लासा स्थित एयरपोर्ट पर एक नवनिर्मित कंस्ट्रक्टर टर्मिनल को शुरू किया है? तो ये चाइना ने शुरू किया लासा में, ऑप्शन नंबर सी।
उत्तर प्रदेश ने अभी काकोरी कांड का नाम बदल दिया है। उन्होंने काकोरी कॉन्स्पिरेसी या फिर काकोरी कांड का नाम बदल करके काकोरी ट्रेन एक्शन कर दिया है। ये बहुत ज़रूरी है, एग्जाम में आने लायक है, इसको याद रखिएगा। भारत का पहला drone forensic lab and research centre किस राज्य की पुलिस ने लॉन्च किया? तो केरल पुलिस ने, ये भी सही है। उसके बाद चाइना जो है लार्जेस्ट एमिटर है कार्बन डाइऑक्साइड का, उसने कब तक खुद को कार्बन न्यूट्रल करने का लक्ष्य रखा है? तो उन्होंने रखा है लक्ष्य 2060 तक, काफ़ी आगे। तो हमारा आंसर हो जाएगा इसमें D, all of the above, सारे स्टेटमेंट करेक्ट हैं।
भारत और किस देश ने मोहद अल हिंद के नाम से, अल मोहद अल हिंद के नाम से नेवल एक्सरसाइज की है? तो सऊदी अरब के साथ की है, बता चुके हैं आपको, option number C. Hamad international airport को Skytrax world airport award ranking 2021 में best airport in the world बताया गया है। ये कहाँ पर स्थित है? ये स्थित है आपका कतर में, ऑप्शन नंबर ए। और इसी रैंकिंग में दिल्ली को कौन से स्थान पर रखा गया है? दिल्ली को रखा गया है पैंतालीसवें स्थान पर, ऑप्शन नंबर डी। काफ़ी ज़रूरी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है कि किस मंत्रालय ने शहरी स्वयं सहायता समूहों के उत्पादों के विपणन के लिए एक ब्रांड और लोगो सोन चिरैया लॉन्च किया है। सोन चिरैया लॉन्च किया है ministry of housing and urban affairs ने, option number B, ministry of housing and urban affairs ने। अभी हाल में क्लीन सिटी ऐप किसने लॉन्च किया है? दिल्ली नगर निगम ने, सही है। उसके बाद नरेंद्र मोदी जी ने विभाजन विभीषिका स्मृति दिवस के रूप में चौदह अगस्त को मनाने की घोषणा की है, सही है। Zero mile freedom metro park जो है इसका उद्घाटन नागपुर महाराष्ट्र में किया गया है, सही है। इसका आंसर हो जाएगा D, all of the above correct. Ramsar sites जो है इसमें अपडेट हुआ है। अब रामसर साइट जो है बयालीस नहीं है, अब कितनी हो गई? छियालीस हो गई हैं। सबसे पहले तो ये याद रखिएगा। और लेटेस्ट कौन सी जुड़ी थी? ये जुड़ी थी भिंडावास वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हरियाणा से, उसके बाद सुल्तानपुर नेशनल पार्क हरियाणा से, और दो गुजरात से जुड़ी थी, वधावन वेटलैंड गुजरात से, और Thol lake wild life sanctuary Gujarat से। तो चार जुड़ी थी, अब बयालीस प्लस चार छियालीस हो गई हैं। तो कौन कौन सी थी? वन टू फोर सिक्स, ये आंसर हो जाएगा हमारा option number A. Bharat energy dependent कब तक बनना चाहता है? तो ऊर्जा आत्मनिर्भर हम बन पाएंगे दो हज़ार सैंतालीस तक, ऑप्शन नंबर डी। पूरी तरीके से सैटेलाइट फोन से लेस होने वाला पहला भारत का नेशनल पार्क कौन सा बन गया है? ये बना है काजीरंगा नेशनल पार्क असम में जो है, ऑप्शन नंबर सी। प्रधानमंत्री Gati Shakti national master plan जो है इसका कॉर्पस कितना अनाउंस किया गया है? ये है सौ लाख करोड़, ऑप्शन नंबर सी। कला विश्व नाम से एक कैंपेन लॉन्च की थी Indian council of cultural relations ने। उसके बाद कोलतार डेरिवेटिव्स कंपनी जो है एप्साइलन कार्बन प्राइवेट लिमिटेड ने बेल्लारी कर्नाटक में भारत का पहला एकीकृत कार्बन ब्लैक परिसर स्थापित किया गया है। Carbon black complex Bellary Karnataka में स्थापित किया गया भारत का पहला। आंसर हो जाएगा इसमें C, both one and two correct. आप हमको कमेंट करके बताइए कि बेल्लारी जो है ये किस खनिज के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? अलग अलग योजनाओं के थ्रू किस ईयर तक गवर्नमेंट ऑफ इंडिया सभी को फोर्टिफाइड राइस जो है उपलब्ध कराने वाली है? तो ईयर 2024 तक सभी को फोर्टिफाइड राइस जो है उपलब्ध होगा, फोर्टिफाइड चावल। यूएस ने किसको आर्म्स यानी कि हथियार बेचने की, आ, की घोषणा की है पहली बार? ताइवान को पहली बार यूएस जो है हथियार बेचने वाला है, ऑप्शन नंबर बी।
जीका वायरस का पहला केस जो है जो है पुणे से देखा गया है महाराष्ट्र में, पुरंदर तहसील से। उसके बाद भारत सरकार के प्रधान वैज्ञानिक सलाहकार ने बक्सर नगर पालिका में जो है एक decentralised bio medical waste incinerator launch किया है बक्सर में। उसके बाद भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन के अध्यक्ष डॉक्टर के सिवन ने औपचारिक रूप से इसरो के क्वेस्ट अध्ययन का उद्घाटन किया है। तो सारे सही है, आंसर हो जाएगा D, all of the above. हाल ही में कौन सा पहला कॉन्टिनेंट बना है जिसने जो है accurate comprehensive harmonised digital land use और लैंड यूज चेंज डेटा को अभी जो है कंप्लीट किया है? तो ये बन गया है आपका Africa, option number C. August 2021 में किस देश के द्वारा विश्व में पहली बार एक आंशिक ज्यामिति पर आधारित खाद्य कंटेनर नवाचार से संबंधित कृत्रिम बुद्धिमत्ता प्रणाली को पेटेंट प्रदान किया, यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सिस्टम को पेटेंट प्रदान करने वाला पहला कंट्री कौन सा बन गया है? तो ये बन गया है South Africa, option number B. किस देश के शोधकर्ताओं के द्वारा विश्व के पहले मॉल्टन सॉल्ट न्यूक्लियर रिएक्टर का निर्माण किया जा रहा है? तो ये रिएक्टर का निर्माण किया जा रहा है चाइना के द्वारा। ऐसा कोई भी अजीबोगरीब चीज़ आपके सामने आ जाए और कोई ऑप्शन में चीन हो तो चीन को लगा दीजिएगा अगर आपको ना याद आ रहा हो तो। भारत का पहला हार्ट फेलियर रिसर्च बायोबैंक जो है ये Shri Chitra Tirunal institute of medical sciences जो तिरुवनंतपुरम केरल में है वहाँ पर स्टैब्लिश किया गया है। किसने स्टैब्लिश किया ये भी देख लीजिए, इतना जरूरी नहीं है, लोकेशन बहुत जरूरी है, केरल के तिरुवनंतपुरम में। आंसर हो जाएगा इसमें C, both one and two correct. National mission on edible oils, palm oil पर जो टोटल फाइनेंशियल आउटले है वो कितना रहेगा? ये रहेगा आपका ग्यारह हज़ार चालीस करोड़ रुपए का, ऑप्शन नंबर सी। ओडिशा राज्य अपने यहाँ पर चलने वाली scheme drink from tap project के तहत twenty four into seven safe water from tap यानी कि चौबीसों घंटे नल से सुरक्षित जल प्रदान करने वाला भारत का पहला शहर बन गया है, सही है ये। उसके बाद जो है ministry of science and technology ने अभी first of its kind centre of excellence north east India में स्थापित करने का, की घोषणा की है, ये भी सही है। उसके बाद है कि वर्ल्ड ड्राउनिंग प्रिवेंशन डे जो है ये मनाया जाता है पच्चीस जुलाई को। तीनों स्टेटमेंट सही है, आंसर हो जाएगा डी। कौशल विकास और उद्यमिता मंत्री राजीव चंद्रशेखर के अनुसार छह लाख गांवों में कब तक internet connectivity Bharat net programme के तहत पहुंच जाएगी? तो ये पहुंचेगी 2024 तक, option number B. Tokyo Paralympics के बारे में है, सिक्सटीन समर पैरालंपिक जो है ये टोक्यो में हो रहे हैं। टोक्यो दो उन्नीस सौ चौंसठ के बाद पहली बार जो है पैरालंपिक को होस्ट कर रहा है और इंडिया का जो थीम सॉन्ग है वो है कर दे कमाल तू। किसने गाया है ये हम आपको बता चुके हैं स्पोर्ट्स वाले सेक्शन में, तो तीनों स्टेटमेंट यहाँ पर करेक्ट है। और फ्लैग बीरर चेंज हो गए थे, पहले मरियप्पन थंगवेलु फ्लैग बीरर होने वाले थे ओपनिंग सेरेमनी में, लेकिन फाइनली रहे थे आपके Tek Chand. United Aware platform, United Aware platform India ने यूएन के साथ मिलकर पीस कीपर्स के लिए बनाया है। यूएन पीस कीपर्स जो अलग अलग कंट्रीज में काम करते हैं उनको उन वो जो जहां काम कर रहे हैं उनके इलाके से परिचित करवाने के लिए, इलाके में जो खतरा हो सकता है उससे परिचित करवाने के लिए, कुल मिलाकर उनको अवेयर रखने के लिए यूनाइट अवेयर बनाया गया है। चूंकि इंडिया जो है सिक्योरिटी काउंसिल की अध्यक्षता कर रहा है तो उसी क्रम में इंडिया ने यूनाइट अवेयर प्लेटफॉर्म बनाने में यूनाइटेड नेशंस का सहयोग किया है। आंसर हो जाएगा इसमें C, both one and two correct.
उभरते सितारे फंड के बारे में हम बात कर चुके हैं स्कीम वाले सेक्शन में। तीनों स्टेटमेंट करेक्ट हैं, इसको कहाँ से लॉन्च किया गया लखनऊ से, जरूर ध्यान रखिएगा। और सेटअप किसने किया? एग्जिम बैंक और सिडबी ने। आंसर हो जाएगा इसमें डी। अगले दो statement defence India startup challenge के बारे में पांचवा संस्करण है और innovation for defence excellence defence innovation organisation के अंतर्गत इसको लॉन्च किया गया है। दोनों स्टेटमेंट सही है, आंसर हो जाएगा इसमें सी। तो भारतीय एयरफोर्स फाइटर एयरक्राफ्ट्स को दुश्मनों के रडार से बचाने के लिए इनमें से किस ऑर्गेनाइजेशन ने भूसा आधारित बुलेट टेक्नोलॉजी जो है डेवलप की है? कुल मिलाकर रडार से, रडार के जो मतलब सिग्नल्स होते हैं उनको भ्रमित करने के लिए ये भूसा आधारित बुलेट्स हैं, ये काम करेंगी। इसको किसने बनाया है? इसको बनाया है डीआरडीओ ने, option number A. Small business loans initiative जो है फेसबुक ने किसके साथ मिलकर के शुरू किया है? इंडीफी के साथ, option number A. Ismail Sabri जो है ये बन गए हैं प्राइम मिनिस्टर मलेशिया के। उसके बाद किगाली अमेंडमेंट जो है मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल पर जो आ, मतलब है जो कुल मिलाकर हाइड्रोफ्लोरोकार्बन्स को एलिमिनेट करने के उद्देश्य से है, इंडिया ने इसको रेटिफाई कर दिया हाल में। दोनों स्टेटमेंट सही हैं, both one two correct. India अपना टारगेट किन किन फेजेस में पूरा करेगा इसको भी देख लीजिए। 2032 तक 10 परसेंट और 20 परसेंट इन ईयर दो हज़ार सैंतीस तक, 30 परसेंट इन नाइन ईयर दो हज़ार बयालीस तक और 80 परसेंट दो हज़ार सैंतालीस तक भारत कंप्लीट करेगा। उत्तराखंड के चमोली जिले में बता रहे हैं कि माना विलेज जो है यहाँ पर इंडिया का सबसे ऊंचा हर्बल पार्क स्टैब्लिश किया जा रहा है, ठीक है। तो दोनों स्टेटमेंट यहाँ पर इसके बारे में करेक्ट है। ग्यारह हज़ार फीट की ऊंचाई पर स्थित होगा। नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन यानी एनटीपीसी लिमिटेड ने कहाँ पर अपने सिम्हाद्री थर्मल स्टेशन के जलाशय पर देश में 25 मेगावाट का सबसे बड़ा floating solar power plant project शुरू किया है? तो ये शुरू किया है आंध्र प्रदेश के विशाखापट्टनम में, option number A. India first smog tower, ये अभी जो है अरविंद केजरीवाल ने कनाट प्लेस में इसको लॉन्च किया है। कुल मिलाकर ये क्या करता है, एयर को प्योरीफाई करता है अपना एक किलोमीटर के दायरे में। तो स्मॉग जो होता है उसको कुल मिलाकर कंटेन करने का काम ये करेगा, ठीक। तो हमारा आंसर हो जाएगा इसमें both one and two correct. निम्नलिखित में से कौन सा भारतीय नौसैनिक पोत 22 अगस्त 2021 को 100 टन एल एम ओ लेकर श्रीलंका पहुंचा था? तो ये गया था I N S Shakti, option number A.
National monetisation pipeline के बारे में आपने काफ़ी सारी चीज़ें वैसे सुन रखी होंगी। यहाँ पर फैक्चुअल डेटा पर फोकस करेंगे। इसको जो है किसने लॉन्च किया? निर्मला सीतारमण जी ने। और पाइपलाइन जो है इसके इसका पहली बार जिक्र किया गया था 2021-22 के बजट में, और इसका एस्टिमेट किया गया है, मतलब ये जो एग्रीगेट मोनेटाइजेशन पोटेंशियल जो है ये आंका गया है करीब 6 लाख करोड़ रुपए का। और किस अवधि तक के लिए है? ये है फाइनेंशियल ईयर 2022 से लेकर फाइनेंशियल ईयर 2025 तक, यानी कि 2022-23 से लेकर 2025-26 तक। तो ये कुछ मतलब फैक्ट्स आपको नेशनल मोनेटाइजेशन पाइपलाइन के बारे में पता होने चाहिए। आंसर हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर डी, सभी सही है।
हाल ही में किस आईआईटी ने नियोबोल्ट नामक भारत का पहला स्वदेशी मोटर चालित व्हीलचेयर वाहन विकसित किया है? इसको लॉन्च किया है आईआईटी मद्रास ने, IIT Madras, option number B. Konkan अभ्यास जो है इंग्लिश चैनल के पास हुआ था, आईएनएस तबर उसमें गया था, पहला स्टेटमेंट करेक्ट। उसके बाद है कि इंडिया और रशिया ने A K one zero three rifles के लिए जो है परचेज के लिए समझौता किया है रशिया के साथ। रशिया इंडिया को A K one zero three rifles बेचेगा, तो आंसर हो जाएगा इसमें one and two both correct, answer number C. Israel ने अभी हाल ही में कोविड एंटीबॉडी टेस्टिंग करवाई है तीन साल के बच्चों में, और अभी युक्त धारा पोर्टल को लॉन्च किया गया है, तो दोनों ही स्टेटमेंट सही है, आंसर हो जाएगा इसमें C, both one and two correct. विश्व का दूसरा सबसे आकर्षक विनिर्माण गंतव्य बनकर भारत उभरा है किस देश को पीछे छोड़कर? तो अमेरिका को सेकंड नंबर पर ला दिया है, इंडिया जो मतलब इंडिया जो है सेकंड पर है, पहले अमेरिका सेकंड पर हुआ करता था, चाइना फर्स्ट पर है, अमेरिका थर्ड पर है, तो इसका आंसर हो जाएगा बी। वैक्सीनेट इंडिया प्रोग्राम को लॉन्च किया है वाइस प्रेसिडेंट जी ने, और गिव इंडिया फाउंडेशन और sustainable development sustainable goals coordination centre जो बेंगलुरु में है उसके सहयोग से ये इवेंट ऑर्गेनाइज किया गया। दोनों स्टेटमेंट सही है, one and two both correct. Operation Devi Shakti के नाम से अपने यहाँ के नागरिकों को अफगानिस्तान से निकालने का काम और जो वहाँ के मतलब इंडियन पार्टनर्स हैं उनको वहाँ से इवैक्यूएट करने का काम किया गया था, किसके द्वारा? ऑपरेशन दुर्गा शक्ति कंडक्ट किया था भारत ने, option number D. Krivak class का जो स्टिल्थ फ्रिगेट है जो रशिया इंडिया को बना करके देने वाला है, ये कब तक इंडिया को डिलीवर करेगा, ये आपको बताइए कमेंट करके। बेसिक इंपॉर्टेंट चीज़ ये थी कि क्रिवाक क्लास के दो वीजल्स जो है बना करके रशिया भारत को देने वाला है। ई श्रम पोर्टल जो है लॉन्च किया गया है अनऑर्गेनाइज्ड वर्कर्स के लिए और लाखों लोगों को एक प्लेटफॉर्म से जोड़ने का ये काम करेगा, तो आंसर हो जाएगा इसमें C, both one and two correct. Pakistan ने अभी एक फतेह वन नाम से जो उनका guided multi launch rocket system है उसका टेस्ट किया था। सिंपली ये पूछ सकते हैं कि फतेह वन किसका रॉकेट है, तो ये है आपका पाकिस्तान वालों का, option number D. Vice president Kamala Harris की जो फ्लाइट थी जो हनोई जाने वाली थी, हवाना सिंड्रोम का केस आने की वजह से डिले हुई थी, ठीक। हवाना सिंड्रोम जो है एक मिस्टेरियस डिसीज है जिसको सबसे पहले 2016 में यूएस एम्बेसी जो है हवाना में वहां पर देखा गया था, ठीक। तो इसका आंसर हो जाएगा D, all of the above. Pragati के सैंतीसवें एडिशन की अध्यक्षता किसने की है? तो प्रगति के सैंतीसवें एडिशन की अध्यक्षता की है नरेंद्र मोदी जी ने, ऑप्शन नंबर ए। प्रगति के सभी एडिशन की अध्यक्षता इन्होंने की है, ऑप्शन नंबर ए। जल शक्ति मंत्रालय ने सुजलम नाम से जो है आज़ादी का अमृत महोत्सव मनाने की शुरुआत की है। जल शक्ति मंत्रालय का ये सुजलम इनिशिएटिव जो है सौ दिनों तक चलेगा, 25 अगस्त 2021 से शुरू करते हुए। तो इसका आंसर हो जाएगा both one and two correct. Anand mobile app किसने लॉन्च किया है? तो आनंद मोबाइल ऐप एल ने लॉन्च किया है, ऑप्शन नंबर ए। नीति आयोग और सिस्को के डब्ल्यू ई पी नेक्स्ट के बारे में हम पढ़ चुके हैं एग्रीमेंट वाले सेक्शन में, इसका आंसर हो जाएगा both one and two correct.
कपड़ा मंत्रालय जो है इंडिया साइज नाम से एक सर्वे करने वाला है, ठीक है। इसकी बात बहुत दिन से चल रही थी, लेकिन फाइनली जो है ऑफिशियली लॉन्च हुआ है ये 26 अगस्त 2021 को। इसमें इंडिया साइज कुल मिलाकर क्या है कि भारतीय लोगों का जो आदर्श साइज है उसको ये डेवलप करना चाहते हैं। जैसे अभी तक के ब्रांड्स जो है भारत में जो कपड़े बेचते हैं वो M L, XL, triple XL, double XL ये सब बेचते हैं, तो ये यूएस के साइज़ पर आधारित है। इंडिया का साइज़ जो है ये सर्वे करना चाहता है कि एक्चुअल में भारत का एम, भारत का एल, भारत का डबल एक्सएल, भारत का ट्रिपल एक्सएल कैसा होना चाहिए, ये है कुल मिलाकर के इंडिया साइज सर्वे का नाम जरूर ध्यान रखिएगा। इसको कौन कंडक्ट कर रहा है? मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल और national institute of fashion technology. तो इसका आंसर हो जाएगा all of the above correct, option number D. Multinational peace keeping exercise जो है जिसका नाम है शेयर्ड डेस्टिनी 2021, इसमें चाइना, मंगोलिया, थाईलैंड और पाकिस्तान पार्टिसिपेट कर रहे हैं। ये मल्टीनेशनल पीस कीपिंग एक्सरसाइज पहली ऐसी जिसमें चार देश ये पार्टिसिपेट कर रहे हैं एक साथ, चाइना, पाकिस्तान, मंगोलिया, थाईलैंड, ठीक है। और ये कहाँ पर होगी? ये चाइना के सेंट्रल हेनान प्रोविंस में होगी। तो चारों स्टेटमेंट सही है, आंसर हो जाएगा डी। नेशनल एजुकेशन पॉलिसी लागू करने वाला पहला राज्य कौन सा है? इसमें काफ़ी कंफ्यूजन है। पिछले साल सारी न्यूज़ एजेंसीज ने रिपोर्ट किया कि हिमाचल प्रदेश है, लेकिन इस साल सारी रिपोर्ट कर रही हैं कि कर्नाटक है और मध्य प्रदेश सेकंड है जिसने नेशनल एजुकेशन पॉलिसी को इंप्लीमेंट किया। तो हम अभी के हिसाब से चल रहे हैं, कर्नाटक को जो है फर्स्ट स्टेट माना जा रहा है जिसने नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 को इंप्लीमेंट करने का काम किया, और सेकंड कौन है? मध्य प्रदेश है। तो इसका आंसर हो जाएगा बी फिलहाल के लिए। न्यू रजिस्ट्रेशन मार्क आया है जो बी एच सीरीज के नए व्हीकल्स आएंगे उनके लिए, तो कुल मिलाकर ट्रांसफर ऑफ व्हीकल्स यहाँ पर आसान हो जाएगा। ऑप्शन है यहाँ पर one and two both correct सही है। IIT Roorkee, Indian Institute of Sciences Bangalore और सीडैक ने भारत का पहला quantum computer simulator QSim tool kit विकसित किया है। बहुत जरूरी है टेक, साइंस एंड टेक वाले करंट अफेयर में ये पूछ सकते हैं कि कौन कौन इसमें शामिल है इसको डेवलप करने में। आईआईटी रुड़की, आईएससी बेंगलुरु और सीडैक, इन लोगों ने मिलकर के quantum computer simulator QSim tool kit develop किया। और ये क्या करेगा? रिसर्चर्स को, स्टूडेंट्स को क्वांटम कंप्यूटिंग पर रिसर्च करने में सक्षम बनाएगा, वो भी एक कॉस्ट इफेक्टिव तरीके से। इसका आंसर हो जाएगा one and two both correct. राजभाषा समिति की छत्तीसवीं बैठक की अध्यक्षता किसने की? तो ये गृह मंत्री करते हैं, तो अमित शाह ने की, ऑप्शन नंबर ए। ये भी ये भी पूछ सकते हैं कि संसदीय राजभाषा समिति की बैठक की अध्यक्षता कौन करता है, स्टैटिक की तरीके पूछ सकते हैं, तो आपको पता होना चाहिए कि गृह मंत्री करते हैं। 8 अगस्त 2021 को आयुष मंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने जो है मल्टीपर्पस योगा हॉल और मिनी ऑडिटोरियम जो है All India Institute of Ayurveda में इनॉग्रेट किया इसका, और अनाउंस किया कि जल्द ही वर्ल्ड का पहला आयुर्वेद बायो बैंक जो है ये जो है यहाँ पर All India Institute of Ayurveda New Delhi में सेटअप किया जाएगा। तो जब किया जाएगा तब भी देख लेंगे, अभी फिलहाल आप याद रखिए कि कहाँ पर किए जाने की बात कही जा रही है, ऑप्शन नंबर सी। अभी हाल में किस राज्य के मंत्रिपरिषद ने अडॉप्ट अ हेरिटेज पॉलिसी, अपनी धरोहर अपनी पहचान अभी जो है प्रिपेयर की है? तो ये मतलब पॉलिसी किस स्टेट की है? ये है उत्तर प्रदेश की, option number B. World athletics championship जो 2021 में केन्या में हुई थी उसमें इंडिया ने कुल मिलाकर तीन पदक जीते हैं, दो सिल्वर और एक ब्रॉन्ज। केन्या ने सबसे ज़्यादा सोलह पदक जीते हैं जहां पर यह आयोजित हुआ और टॉप पर रहा टैली में, तो आंसर हो जाएगा इसमें डी, सारे स्टेटमेंट सही है। इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स वाली लिस्ट में हम देख चुके हैं कि मीराबाई चानू को किसने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? एमवे ने, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए।
हाल ही में किस, किसने राष्ट्रीय पादप अनुवांशिक संसाधन ब्यूरो पूसा नई दिल्ली में विश्व के दूसरे सबसे बड़े नवीनीकृत अत्याधुनिक राष्ट्रीय जीन बैंक का लोकार्पण किया है? ठीक है, first state of art national gene bank, world second largest. World's largest gene bank कहाँ पर अगर पूछ लें तो नॉर्वे आप लगाइएगा, ठीक। तो world second largest national gene bank जो है कहाँ पर लगाया गया है? National bureau of plant genetic resources New Delhi में, ठीक। तो इसमें स्टैटिक करंट सब आपका कवर हुआ। National bureau of plant genetic resources है कहाँ पर? न्यू दिल्ली में, सबसे पहली चीज़। और यहाँ पर world second largest national gene bank setup किया गया है। आप हमको ये कमेंट करके बताइए कि जीन बैंक जो है ये कैसा मोड ऑफ कंजर्वेशन है, एक्स सी टू है कि इन सी टू है, या आप कमेंट करके बताएंगे। दुनिया का सबसे ऊंचा और सबसे बड़ा ऊंचा ऑब्जर्वेशन व्हील जो है जिसे आइन दुबई कहा जा रहा है, ये 21 अक्टूबर 2021 को संयुक्त अरब अमीरात में खोला जाएगा और ये दुबई मरीना के पास ब्लू वाटर्स द्वीप में स्थित है, ठीक है। तो वर्ल्ड्स लार्जेस्ट टॉलेस्ट मतलब largest and tallest observation wheel जो है ये कहाँ पर लगाया गया है? यूएई में, याद रखिएगा। सऊदी और यूएई में काफ़ी लोग कंफ्यूज होते हैं, यूएई ध्यान रखिएगा, ऑप्शन में सऊदी जरूर होगा। तो यहाँ पर both one and two correct है। Drug controller general of India DGCI ने इंडिया की जो पहली M R N A based COVID nineteen vaccine बन रही है जिसका नाम है एच जी सी ओ नाइनटीन, ठीक है, इसको इसके सेकंड ट्रायल को मंजूरी दे दी है फर्स्ट ट्रायल पास करने के बाद, ठीक है। उसके बाद मिशन वात्सल्य जो है ये कहाँ का है? महाराष्ट्र गवर्नमेंट का। दोनों स्टेटमेंट सही है। World resources institute W R I India ने किस किसके कोलैबोरेशन के साथ forum for decarbonising transport in India ये स्टैब्लिश किया है? तो नीति आयोग के सहयोग से किया है, ऑप्शन नंबर बी। हरियाणा के मुख्यमंत्री ने घोषणा की है कि हिसार में जो उनके राज्य का नागरिक हवाई अड्डा है उसका नाम बदल करके अब महाराजा अग्रसेन अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा नाम रखा जाएगा, ठीक है, सही है। उसके बाद है कि हिसार हवाई अड्डा हरियाणा राज्य का पहला डीजीसीए लाइसेंस प्राप्त सिविल एयरपोर्ट था, मतलब है, तो दोनों स्टेटमेंट यहाँ पर सही है। हरियाणा हरियाणा का जो एग्जाम देने जा रहे हैं एच सी एस बारह सितंबर को, वो इसको जरूर नोट करिएगा एक बार। एक वैक्सीन और चर्चा में है भारत में, स्वदेश में विकसित जाइडस कैडिला की जो वैक्सीन है जाई ZyCoV drug controller general of India ने इमरजेंसी यूज ऑथराइजेशन इसका मंजूर कर दिया है और देश में 12 से 18 वर्ष आयु के लोगों को दिया जाने वाला ये पहला टीका होगा ये, और विश्व का पहला डीएनए आधारित वैक्सीन होगी ये। ये आरएनए लिखा हुआ है तो ये गलत हो जाएगा। ये विश्व का पहला डीएनए आधारित वैक्सीन है कोरोना वायरस के अगेंस्ट, और ये थ्री डोज वाली वैक्सीन है, ध्यान रखिएगा, तीन बार लगवानी पड़ेगी, और ये नीडल फ्री है क्योंकि बच्चों को लग रही है। तो बाकी सारे स्टेटमेंट सही है, इसमें बताना है कौन सा गलत है, तो हमारा थर्ड ओनली गलत है, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। ये सब आप नोट करिएगा, स्क्रीनशॉट ले लीजिए जाई जाइकॉव्ड के बारे में। उसके बाद ये उत्तर प्रदेश करंट अफेयर से उत्तर प्रदेश सरकार यमुना एक्सप्रेस वे औद्योगिक विकास प्राधिकरण के सेक्टर 29 में राज्य का पहला डैश बनाने की प्रक्रिया में है। तो क्या बना रहे हैं यहाँ पर? यहाँ पर बना रहे हैं हस्तशिल्प पार्क, देश का पहला हैंडीक्राफ्ट्स पार्क, कहाँ पर? Yamuna expressway industrial development authority के सेक्टर 29 में। लेदर पार्क कहाँ पर स्टैब्लिश कर रहे हैं? कानपुर में कर रहे हैं। ट्रोनिका सिटी कहाँ पर है? आप कमेंट करके बता दीजिए जल्दी से।
प्लास्टिक सिटी कौन कौन से शहर में ये भी बता दीजिए आप। यूपी जी के पढ़ रहे हैं ना आर वाले। ये काफ़ी ज़रूरी है। भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड भेल द्वारा सौर आधारित इलेक्ट्रिक वाहन चार्जिंग स्टेशनों से लेस नेटवर्क के साथ फेम वन योजना के तहत डैश जो है देश का पहला इलेक्ट्रिक वाहन अनुकूल राजमार्ग बन गया है, यानी कि ई व्हीकल फ्रेंडली हाईवे देश का पहला कौन सा बन गया है? ये बन गया है Delhi Chandigarh highway, option number A. इसको फेम के पहले स्टेट स्टेज के तहत बनाया गया है। तालिबानी नेता मुल्ला अब्दुल गनी बरादर को अफगानिस्तान का नया राष्ट्राध्यक्ष घोषित कर दिया गया है। अफगानिस्तान का नाम बदलकर अफगानिस्तान मतलब इस्लामिक इमरेट ऑफ अफगानिस्तान रख दिया गया है। दोनों स्टेटमेंट सही है इसके बारे में, both one and two correct. अभी हाल ही में जो Indian Council of Historical Research है वो अभी एक कह सकते हैं हम लोग फ्रीडम फाइटर की लिस्ट पर काम कर रहे हैं। एक पब्लिकेशन आएगा आ, इंडिया के फ्रीडम मूवमेंट्स और फ्रीडम फाइटर्स पर, उसमें से तीन सौ सत्तासी जो है मोपला विद्रोह से जुड़े लोग जो हैं वरिय वरियम कुमनाथ हाजी और अली मुसलियार, इनके बारे में आपने हिस्ट्री में पढ़ा होगा, पीजेंट मूवमेंट पे मोपला का नाम दिया हुआ है। तो अभी क्या है कि Indian Council of Historical Research ने इन सभी लोगों के नाम नाम से शहीद हटाने पर अपना प्रस्ताव रखा है। तो आपको कुल मिलाकर बताना है, मैंने बताई दिया बीच में, ये किस आंदोलन से जुड़े हुए ये लोग थे, अली मुसलियार और वरियकुमनाथ वरियकुमनाथ हाजी। तो ये जुड़े हुए थे मोपला से। मोपला विद्रोह हुआ था केरल में, मलापुरम डिस्ट्रिक्ट में। तो कुल मिलाकर Indian Council of Historical Research का मानना है कि पूरी तरीके से कट्टरपंथी आंदोलन था। किसी भी सूरत में या फिर जो भी एविडेंस मिले हैं, जो भी प्रमाण मिले हैं, किसी भी तरीके से ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट नहीं बताया जा सकता, बल्कि प्योरली ये कट्टरपंथी आंदोलन था। भारत माला प्रोजेक्ट के फेज वन के अंतर्गत मध्य प्रदेश का जो महत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट है अटल प्रगति मार्ग, इसको शामिल कर लिया गया है। भारत माला परियोजना स्टेज वन के तहत, मतलब फेज वन के तहत इसको बनाया जाएगा। और एक्सप्रेस वे जो ये है अटल प्रगति मार्ग, ये कहाँ से कहाँ तक गुजरेगा? चंबल क्षेत्र के भिंड, मुरैना और श्योपुर डिस्ट्रिक्ट मध्य प्रदेश से, और ये पूर्व में झांसी उत्तर प्रदेश से गुजरेगा और पश्चिम में कोटा राजस्थान को जोड़ेगा। तो ये इस तरीके से भी आ सकता है यूपी में, यूपी के एग्जाम या अदर किसी एग्जाम में कि जो ये अटल प्रगति मार्ग है ये किन राज्यों से गुजरेगा या कितने राज्यों से गुजरेगा। तो उत्तर प्रदेश, राजस्थान, मध्य प्रदेश से। इसका आंसर हो जाएगा हमारा option number C, both one and two correct. उसके बाद है कि निम्नलिखित में से किस राज्य में भारत की पहली हाइड्रोजन फ्यूल सेल आधारित पैसेंजर ट्रेन चलाने का निर्णय लिया गया है? ये जो है सोनीपत जींद सेक्शन जो है नॉर्दर्न रेलवे का, वहां पर चलाई जाएगी नवासी किलोमीटर के ट्रैक पर। तो ये चलाई जाने वाली है हरियाणा में, ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन है कि भारत की परमाणु ऊर्जा क्षमता किस वर्ष तक मौजूदा सड़सठ सौ अस्सी मेगावाट से बढ़कर के बाईस हज़ार चार सौ अस्सी मेगावाट तक पहुंचने की उम्मीद है? तो भारत अपनी क्षमता बढ़ाएगा दो हज़ार इकतीस तक, ऑप्शन नंबर सी। ओडिशा का पूरी गुणवत्तापूर्ण पेयजल उपलब्ध कराने वाला देश का पहला शहर बन गया, ये हम डिस्कस कर चुके हैं। मध्य प्रदेश के सतपुड़ा टाइगर रिजर्व पार्क को सर्वश्रेष्ठ प्रबंधन के लिए अर्थ गार्जियन श्रेणी में नेटवेस्ट ग्रुप अर्थ हीरोज पुरस्कार मिला है, ठीक है, ये भी महत्वपूर्ण है। उसके बाद सऊदी अरब ने अनाउंस किया है कि तीन दिन का, एक्चुअली तीन वर्ष का प्रतिबंध लगाएंगे यहाँ पर और भारी जुर्माना अगर कोविड संक्रमण के साथ उन्होंने सऊदी अरब में ट्रैवल किया तो। और जो रेड लिस्ट तैयार की गई है उसमें इंडिया भी शामिल है, ठीक है, तो इसका आंसर हो जाएगा डी।
अगस्त 2021 में किस देश ने कोट डिलवॉयर के आबिदजान में सत्ताईसवें यूपीयू कांग्रेस के दौरान यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन के दो प्रमुख निकायों की अध्यक्षता या फिर सदस्यता के लिए चुनाव जीता है? तो भारत ने जीता है, ये हम डिस्कस कर चुके हैं। हाल ही में रशियन अंतरिक्ष एजेंसी जो है रॉस्कोमोस ने इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में नौका नाम से अपनी अब तक की सबसे बड़ी अंतरिक्ष प्रयोगशाला जो है लॉन्च की है। उसके बाद है कि जुलाई 2021 में केंद्र सरकार ने एक नया मंत्रालय सृजित किया जिसका नाम होगा सहकारिता मंत्रालय। उसके बाद केंद्र सरकार ने केंद्रीय कर्मचारियों का महँगाई भत्ता सत्रह प्रतिशत से बढ़ाकर अट्ठाईस प्रतिशत कर दिया है। तो इसका आंसर हो जाएगा, कोई भी गलत नहीं है, सारे स्टेटमेंट सही है। एक e certification programme reforms and regulatory knowledge base for the power sector regulatory training के लिए किसने शुरू किया है? श्री आर के सिंह ने, ऑप्शन नंबर बी। इनमें से किस मिनिस्ट्री ने अभी एक ऑनलाइन पोर्टल तापस लॉन्च किया है, training for augmenting productivity and services, जो जो है लेक्चर और कोर्सेज को जो ई लर्निंग मटेरियल के लिए बनाए जाएँगे सोशल डिफेंस के क्षेत्र में, उनको फिल्माने में काम आएगा। तो तापस है ये आपका ministry of social justice and empowerment का, ऑप्शन नंबर सी।